कहानी के स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है सोफी को, जो कि एक कार से निकलती है। एक्चुअली में वो एक बिजनेस वुमेन है जिसका काफ़ी अच्छा बिजनेस है। तभी वहाँ पे उसका असिस्टेंट आता है और उसे बताने लगता है, मैडम आज हमारी कौन कौन सी मीटिंग्स है। यहाँ पे सोफी उससे कहती है कि आज का रिजल्ट क्या रहा है, प्लीज़ पहले तुम मुझे ये बताओ। असिस्टेंट कहता है, मैम हमारी कंपनी नंबर सेकंड पे है क्योंकि मिस्टर यैन की कंपनी आज भी नंबर वन पे ही है। इस बारे में न्यूज़ में भी दिखाया जाता है। सोफी का राइवल है यैन, जिससे कि वो बेहद नफरत करती है, बट आज तक उसने उसे कभी देखा ही नहीं है। यहाँ पर अपने असिस्टेंट की ये बात सुन के सोफी उससे कह देती है कि इस बार हमें ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स हासिल करने होंगे क्योंकि मैं नंबर वन पे आना चाहती हूँ, मैं उस यैन को नहीं छोड़ूंगी। तभी यहाँ पे सोफी कहती है, जो गिफ्ट मैंने तुमसे प्रिपेयर करने के लिए कहा था क्या वो प्रिपेयर हो गया है? यहाँ पे असिस्टेंट तुरंत ही उसे एक कार की की दिखाता है और कहता है, मैडम नंबर वन मॉडल की कार ली है मैंने। यहाँ पे सोफी खुश हो रही होती है क्योंकि ये कार आज वो अपने बॉयफ्रेंड को गिफ्ट करने वाली है और साथ में उसे अपनी रियल आइडेंटिटी भी बताने वाली है। इसलिए वो पहुंचती है एक होटल में जहाँ पे उसका बॉयफ्रेंड रहता है, बट असल में उसके बॉयफ्रेंड को दिखाया जाता है किसी और लड़की के साथ रोमांस करते हुए। सोफी जैसे ही रूम के बाहर आती है और ये सारी आवाज़ें सुनती है तो उसका दिमाग खराब हो जाता है। यहाँ पे असिस्टेंट तुरंत ही दरवाज़ा तोड़ के अंदर घुस जाता है और जाकर उसके बॉयफ्रेंड को एक पंच मारता है। सोफी वहाँ पे पहुँच जाती है और कहने लगती है, क्या चैंग तुम मुझे चीट कर रहे हो? चैंग कहता है, हाँ मैं तुम्हें चीट कर रहा हूँ क्योंकि मैं तुमसे प्यार नहीं करता हूँ। तुम एक गरीब सी भिखारन सी लड़की हो, मैं कब तक तुम्हारे साथ रहूँ? पाँच साल से तुम्हारे साथ रिश्ते में हूँ, आज तक मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ है। बट इसे देखो, ये है मिस्टर लू की बेटी जो कि काफ़ी अच्छी है और ये मुझे एक कार भी गिफ्ट कर चुकी है। यहाँ पे ये बात सुन के सोफी का दिल टूट जाता है। सोफी कहती है, अच्छा सिर्फ एक कार के लिए तुम मुझे धोखा दे रहे हो। चैंग कहता है कि मैं कब तक तुम्हारे साथ रहूं यार, तुम्हारे साथ रहने से मेरा फ्यूचर आगे नहीं बढ़ेगा, मुझे अमीर आदमी बनना है, इसलिए किसी अमीर लड़की का हाथ पकड़ने में ही मेरा फायदा है। सोफी यहाँ पे तभी उनसे कहने लगती है कि शायद तुम जानते नहीं हो कि असल में मैं कौन हूँ। तभी बीच में वो लड़की बोल पड़ती है और कहती है कि कौन हो तुम, क्या कोई महारानी हो? मुझे तो लगता है कि तुम सिर्फ एक भिखारन सी लड़की हो जो कि चैंग के पीछे पड़ गई हो। चैंग को छोड़ दो, ये मेरा है। सोफी को बहुत गुस्सा आता है, इसलिए वो पहले चैंग को एक किक मारती है और उसके बाद उस लड़की को भी चाटा मारती है और फिर अपने असिस्टेंट से कहती है कि इन्हें अच्छे से सबक सिखाया जाए। इसलिए उसके कुछ गार्ड उनकी खूब धुलाई पुलाई कर देते हैं। उसके बाद रात को देखते हैं सोफी को, जो काफ़ी दुखी होती है तो अकेले ही ड्रिंक कर रही होती है। वो एक होटल रूम में रहती है। तभी वहाँ पे उसके पास एक पर्सन आता है और कहने लगता है, बेबी तुम इतनी दुखी क्यों हो, मैं तुम्हारे लिए कुछ लाया हूँ जिससे तुम खुश हो जाओगी। वो यहाँ पे उसे एक फाइल देता है जिसमें काफ़ी सारे मेल मॉडल्स के पिक्चर्स होते हैं, लेकिन सोफी उसे दूर फेंक देती है। यहाँ पे तभी सोफी उससे कहने लगती है कि तुम कोई अच्छा माल लाए हो क्या? वो पर्सन यहाँ पे सोफी से कहता है कि शायद तुम्हारा दिल टूट गया है इसलिए तुम इतनी दुखी नजर आ रही हो, बट मेरे पास कुछ ऐसे लोग हैं जो तुम्हारे दिल को खुश कर देंगे। और वो तभी आवाज़ देकर चार लोगों को वहाँ पे बुला लेता है जो कि चार मेल मॉडल्स होते हैं। यहाँ पे सोफी उन्हें देखने लगती है। तभी सोफी को याद आता है कि उसे अपने असिस्टेंट से पता चला था कि मिस्टर यैन को लड़कियों में कोई इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि आज तक उनकी और किसी लड़की की खबरें नहीं सुनी गई है न्यूज़ में। यहाँ पे उसे लगता है कि शायद मिस्टर यैन को लड़कों में इंटरेस्ट होगा, इसलिए वो उस पर्सन से कहती है कि इन चारों लड़कों को तुरंत के तुरंत मिस्टर यैन के कैबिन में पहुंचा दिया जाए। तो यहाँ पे वो पर्सन तुरंत ही ऐसा करने लगता है और उन चारों लड़कों को वहाँ से निकाल देता है। लेकिन तभी हम देखते हैं मिस्टर यैन को, जो कि काफ़ी नशे की हालत में उस रूम की तरफ आ रहे होते हैं।
यहाँ पे ड्रंक किया होता है सोफी ने भी, तो वो तुरंत ही यान को पकड़ लेती है। यहाँ पे वो उस पर्सन से कहने लगते हैं कि मुझे तुम्हारा ये मेल मॉडल पसंद आया है, इसलिए आज रात मैं इसे अपने पास रखूंगी। वो पर्सन यहाँ पे कहने की कोशिश भी करता है सोफी से कि ये तो मिस्टर यान ही है, तुम इन्हें गलत समझ रही हो, लेकिन सोफी उसकी बात को इग्नोर कर देती है और ज़बरदस्ती रूम में लेकर आ जाती है मिस्टर यान को। वो उन्हें बेड पे गिरा देती है और उनके साथ यहाँ पे रोमांस करने की कोशिश करती है, बट मिस्टर यान उससे कहते हैं कि ऐसा मत करो, मुझे जाने दो। यहाँ पे सोफी कहती है कि तुम पैसों के लिए ही तो काम करते हो ना, मैं तुम्हें पैसे दे तो रही हूँ, इसलिए चुपचाप रहो। लेकिन तभी मिस्टर यान उसे एकदम से दूसरी तरफ फ्लिप कर देते हैं और फिर कहने लगते हैं उससे, अब जो भी होगा उसकी जिम्मेदार तुम रहने वाली हो, बाद में रिग्रेट फील मत करना। और फिर उसके साथ वो यहाँ पे रोमांस करते हैं। जब मॉर्निंग में आंखें खुलती है सोफी की तो वो अपने हाथ को देखती है जो कि मिस्टर यान के हाथ में होता है और वो एकदम से नर्वस हो जाती है। याद करती है कि कल रात उसने आखिरकार क्या किया था। वो कहती है ओ माय गॉड, ये क्या हो गया, मेरा फर्स्ट टाइम, वो भी एक मेल मॉडल के साथ, अब मुझे जल्दी से यहाँ से निकलना होगा। वो तुरंत ही यहाँ पे यान के हाथ में एक चेक थमा देती है। यान तो यहाँ पे नींद में ही होता है, इसलिए उसे कुछ पता ही नहीं चलता है और सोफी अपने कपड़े उठाती है और रूम से भाग जाती है। कुछ समय बाद यहाँ पे मिस्टर यान की आंखें खुलती है तो वो अपने हाथ में उस चेक को देखते हैं और उससे पता चलता है कि ये सोफी की तरफ से है, इसलिए उन्हें थोड़ा गुस्सा आता है कि सोफी कल रात तुमने मेरे साथ बहुत कुछ किया है और तुम इस तरीके से मुझे ये चेक थमा के चली गई, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। तभी यहाँ पे मिस्टर यान के पास उनके असिस्टेंट का कॉल आता है और वो उनसे कहते हैं कि सर आज हमें एक कॉन्ट्रैक्ट के लिए जाना है, क्या आप आने वाले हैं? यान कहता है कि मुझे आने में थोड़ी देर होगी बट मैं वहाँ पे ज़रूर पहुँच जाऊँगा। फिर हमें दिखाया जाता है सोफी को जो कि अपने असिस्टेंट के लिए उसी कॉन्ट्रैक्ट को लेने के लिए जा रही होती है। असिस्टेंट यहाँ पे कहने लगता है, मैंने सुना है मैडम कल आपने मिस्टर यान के लिए कुछ तोहफे भिजवाए थे, मुझे लगता है कि मिस्टर यान फिर तो आज आने में देर कर ही देंगे। वहाँ पे आ जाता है मिस्टर यान भी अपने असिस्टेंट के साथ। तभी यहाँ पे सोफी उसे देखती है तो एकदम से डर जाती है कि ये पर्सन यहाँ पे क्या कर रहा है, शायद ये मुझे ढूंढते हुए ही यहाँ तक आ गया है। और वो जाती है यान के पास और उसका हाथ पकड़ के उसे दूर खींच लाती है और कहती है तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, मैंने तुम्हें पैसे दिए तो थे, क्या तुम्हारे लिए वो पैसे काफ़ी नहीं है? यान उससे कहता है कि क्या तुम मुझे नहीं जानती हो? यहाँ पे सोफी कहती है कि मैं जानती हूँ कि तुम एक मेल मॉडल हो, बट इसका मतलब ये नहीं है कि तुम हर जगह मेरे पीछे पीछे आ जाओगे। वो यहाँ पे फिर से उसके हाथ में एक और चेक थमा देती है और उसे वार्निंग देती है कि मुझसे दूर रहो, अब दोबारा नजर मत आना, और उसके बाद वहाँ से चली जाती है। यान यहाँ पे समझ जाता है कि सोफी उसे नहीं जानती है कि वही यान है। उसका असिस्टेंट आता है और कहता है बॉस क्या हमें नहीं जाना है अंदर मीटिंग के लिए? यान कहता है कि अब इस मीटिंग को छोड़ो और वो वहाँ से चला जाता है। उसके बाद हम देखते हैं यान को जो कि अपने एक मेल फ्रेंड से मिलने जाता है जो कि कुछ लड़कियों के साथ वहाँ पे फ्लर्ट कर रहा होता है। जब उसका फ्लर्ट खत्म हो जाता है तो यान उससे कहता है क्या तुम मेरी प्रॉब्लम सॉल्व करोगे? यहाँ पे वो कहता है बताओ क्या प्रॉब्लम है वैसे तुम्हारी, मैं एक डॉक्टर हूँ, तुम्हारा भी इलाज कर ही सकता हूँ।
यहाँ पे यान उसे तुरंत ही वो चेक दिखाता है और कहता है कि हम लड़कियों को पैसे देते हैं जब उनके साथ नाइट स्पेंड करते हैं, पर आज पहली बार किसी ने मुझे पैसे दिए हैं। ये बात सुन के उसका फ्रेंड कहने लगता है, ओ माय गॉड, सच में क्या यान तुम्हारे साथ ये सब कुछ हुआ है? मुझे सच में बताओ ना कि वो लड़की कौन है। इससे पहले कि मिस्टर यान यहाँ पे उसे कुछ डिटेल में बता पाता, वो वहाँ पे देखता है कि सोफी अपनी फ्रेंड के साथ आ रही है, इसलिए वो अपने आप को छुपाने लगता है ताकि सोफी उसे ना देख ले। सोफी यहाँ पे बात करने लगती है अपनी फ्रेंड से यान के बारे में ही कि मैंने तो सुना है कि उसे लड़कियाँ पसंद नहीं है, लड़के पसंद है, इसलिए मैंने उसके ऑफिस में चार पांच लड़कों को भिजवाया था। यहाँ पे ये बात सुन के उसकी फ्रेंड हंसने लगती है और थोड़ा यान का मजाक उड़ाती है। दूर खड़ा हुआ यान का फ्रेंड भी ये सब कुछ सुन के हंसने लगता है और कहता है कि सच में क्या तुम बीमार हो? तुमने कभी मुझे नहीं बताया, मैं तुम्हारा फ्रेंड हूँ और डॉक्टर हूँ, तो इस चीज़ में तुम्हारी मदद कर ही सकता हूँ। यान यहाँ पे उसे चुप करा देता है और उसके बाद वो सोफी के पास पहुँच जाता है उसे हेलो कहने के लिए, लेकिन सोफी तो उसे तुरंत देखकर डरी जाती है और अपने फेस को ढकने लगती है और कहती है कि मैं तुम्हें नहीं जानती हूँ। यान कहता है क्या सच में आप नहीं जानती है? बट कल तो हम दोनों साथ ही थे। इससे पहले कि वो कुछ और कह पाता, सोफी उसे चुप करा देती है और कहती है कि तुम यहाँ पे क्यों आए हो, क्या बात है। इससे पहले कि यहाँ पे वो दोनों कुछ बात कर पाते, दोनों के पास ही एक टाइम पे उनके फैमिली मेम्बर्स का कॉल आ जाता है। दोनों कॉल रिसीव करते हैं और उन्हें तुरंत घर बुलाया जाता है, इसलिए दोनों वहाँ से निकल जाते हैं अपने अपने घर के लिए। घर पहुँचने पे दिखाया जाता है सोफी के पेरेंट्स ने उसे मैरिज के लिए बुलाया होता है क्योंकि वो किसी लड़के से उसकी मैरिज करवाना चाहते हैं, पर सोफी इस चीज़ के अगेंस्ट होती है। इसी तरीके से दिखाया जाता है यान को भी, उसके ग्रैंडफादर ने भी उसकी इंगेजमेंट के बारे में उसे बताया होता है कि उन्होंने अपनी एक फ्रेंड की बेटी से उसके इंगेजमेंट फिक्स कर दी है। तो यहाँ पे यान भी कहने लगता है ग्रैंडफादर आज तक आपने बचपन से ही मेरी हर चीज़ को डिसाइड किया है, पर कम से कम लाइफ पार्टनर चुनने का मौका तो मुझे दे। लेकिन उसके ग्रैंडफादर भी उस पर बहुत चिल्लाते हैं और कह देते हैं कि तुम्हें उसी लड़की से मैरिज करनी होगी, वरना मैं तुम्हें घर से बाहर निकाल दूंगा। सोफी के डैड उसे एक बॉक्स देते हैं जिसमें कि एक पेंडल टाइप का लॉकेट होता है और कहते हैं कि ये तुम्हारे फियांसे की फैमिली की तरफ से तुम्हें बचपन में ही दिया गया था, अब जब तुम उससे मिलोगी तो ये उसे रिटर्न कर देना ताकि तुम दोनों का रिश्ता फिक्स हो जाए। सोफी यहाँ पे उसे लेकर बहुत टेंशन में होती है और अगले दिन अपने असिस्टेंट को काम देती है कि पता लगाओ कि आखिरकार मेरा वो फियांसे कौन है जिसे मुझे ये लॉकेट रिटर्न करना है। फिर हम देखते हैं सोफी को जो कि एक पार्टी में जाती है जहाँ पर वो मिस्टर यान को एक ओल्ड सी लेडी के साथ देखती है और सोचने लगती है क्या ये यहाँ पे भी यही काम कर रहा है। वो उनके पास जाती है और यान को साइड में खींच के ले आती है और कहती है कि क्या सच में तुम यही जॉब करते हो, कोई और अच्छा काम नहीं ढूंढ सकते हो और हर बार मेरे सामने क्यों आ जाते हो। यान उसे कुछ कहने की कोशिश करता है लेकिन उससे पहले ही यहाँ पे सोफी का बॉयफ्रेंड अपनी गर्लफ्रेंड के साथ आ जाता है। जो लोग यहाँ पे सोफी का मजाक उड़ाते हैं और कहते हैं कि तुम जैसी लड़की को इस पार्टी में नहीं आना चाहिए था। यहाँ पे वो लोग उससे कुछ ज़्यादा ही बहसबाजी करने लगते हैं। सोफी यहाँ पे उन्हें कुछ बातें सुना देती है तो उसका बॉयफ्रेंड चैंग उस पर हाथ उठाने की कोशिश करता है, लेकिन तभी यान उसके हाथ को रोक लेता है और कहता है कि खबरदार जो तुमने इसे हाथ लगाया तो। तो यहाँ पे चैंग कहने लगता है ओ तो तुम्हारे पास तो ऑलरेडी एक पहले से ही तुम्हारा पपी है और उसके बाद तुम मुझे कह रही थी कि मैंने तुम्हें धोखा दिया है, सच कहूँ तो तुम ही इसके साथ मुझे लगता है पहले से मुझे धोखा देती आ रही हो।
यहाँ पे सोफी उन दोनों को वहाँ से जाने के लिए कहती है। तो उसकी गर्लफ्रेंड कहती है कि तुम कौन होती हो, हमें इस पार्टी से निकालने वाली, तुम्हें पता नहीं है मेरे डैड इस कंपनी में मैनेजर की पोस्ट पे है, अगर मैं उनसे कहूँगी ना तो वो तुम दोनों को उठा के बाहर फेंक देंगे। सोफी यहाँ पे तभी एक कॉल करने लगती है और किसी पर्सन को वहाँ पे बुलाती है, लेकिन उसका बॉयफ्रेंड तुरंत ही उसके फ़ोन को नीचे गिरा देता है और वो लोग यहाँ पे उसे कुछ ज़्यादा ही एटीट्यूड दिखाने लगते हैं, कहते हैं कि तुम जानती नहीं हो कि हम लोग कितनी पावर में हैं। यहाँ पे सोफी कहती है अच्छा तुम लोग पावर में हो तो तुम्हें अभी पता चल जाएगा। लेकिन तभी वहाँ पे उस लड़की के फादर आ जाते हैं। जब वो वहाँ पे आते हैं तो वो अपने फादर से कहती है डैड देखिए ये दो बकवास से लोग यहाँ पार्टी पे आ गए हैं और प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे हैं, आप उन्हें उठा के बाहर फेंक दे। तो यहाँ पे उस मैनेजर को भी नहीं पता होता है कि जिस कंपनी में वो काम कर रहा है असल में तो वो सोफी की ही है, क्योंकि उसने कभी सोफी को देखा नहीं होता है। और यहाँ पे वो मैनेजर भी सोफी को उल्टा सीधा कहने लगता है और वहाँ से भगाने की बात करता है। लेकिन तभी वहाँ पे उस मैनेजर का भी हेड आ जाता है जो कि उस मैनेजर को ही डांटता है। वो यहाँ पे उससे कहने लगता है कि तुम्हें सिर्फ दो महीने हुए हैं इस कंपनी को ज्वाइन किए हुए और इसलिए तुम आज तक हमारी मैडम से नहीं मिले हो, यही हमारी कंपनी की हेड है और तुम इनके साथ बदतमीजी कर रहे हो, तुम्हें जॉब से निकाला जाता है। ये बात सुनने के बाद उन तीनों के ही होश उठ जाते हैं। यहाँ पर ये बात सुनते ही सोफी का एक्स बॉयफ्रेंड तुरंत ही अपना गिरगिट की तरह रंग बदल देता है और सोफी से कहता है बेबी मैं तो तुमसे ही सच्चा प्यार करता हूँ, मैंने इस लड़की के साथ कुछ नहीं किया है, इसने ही मुझे फंसा लिया था, मुझे माफ़ कर दो। यहाँ पे वो फिर से उसके साथ आने की कोशिश करता है पर सोफी गार्ड्स को बुलाती है और उन तीनों को ही वहाँ से भगा देती है। तभी यहाँ पे मिस्टर यैन देखते हैं कि उसके ग्रैंडफादर उसी तरफ आ रहे हैं, इसलिए वो दुम दबा के वहाँ से भाग जाते हैं। सोफी यैन को ढूंढने लगती है बट उसे यैन नहीं मिलता है। तो यहाँ पे सोफी के डैड उसके पास आते हैं और उसे ग्रैंडफादर से मिलवाते हैं। वो यहाँ पे कहते हैं सोफी से, इनके ग्रैंडसन से ही तुम्हारी मैरिज होने वाली है। तो यहाँ पे सोफी का भी थोड़ा मुंह बन जाता है कि पता नहीं कैसा बुढ़ा बेटा होगा इनका जिनके साथ मुझे मैरिज करनी है, यही इतने ओल्ड है तो इनका बेटा भी ओल्ड ही होगा। लेकिन यहाँ पे ग्रैंडफादर सोफी से कहते हैं कि जब तुम मेरे ग्रैंडसन से मिलोगी ना तो वो तुम्हें बहुत पसंद आएगा। सोफी कह रही होती है हाँ हाँ जरूर पसंद आएगा, एक बुढ़ा आदमी। उसके बाद हम देखते हैं सोफी को जो कि वहाँ पे यैन को देखने लगती है बट यैन उसे नजर नहीं आता है तो वो जाके कुछ फूड खाती है, लेकिन उसका मन थोड़ा ख़राब रहता है। वो साइड में एक प्रेग्नेंट लेडी को देखती है जो कि बातें कर रही होती है कि ऐसी हालत में मैं कुछ भी नहीं खा पाती हूँ। तभी सोफी को याद आता है कि उसके तो पीरियड्स मिस हो गए हैं, इसलिए वो काफ़ी टेंशन में आ जाती है और हॉस्पिटल जाने का सोचती है। दूसरी तरफ हमें हॉस्पिटल में दिखाया जाता है जहाँ पे यैन अपने डॉक्टर फ्रेंड से मिलने के लिए आया होता है। एक्चुअली में वो यहाँ पे उससे अपनी फियांसे के बारे में डिस्कस करने आता है, बट वो तभी वहाँ पे आते हुए देख लेता है सोफी को, इसलिए जाके रूम में ही छिपने लगता है गेट के पीछे। बट असल में तो सोफी भी उसी डॉक्टर के पास मिलने के लिए आई हुई होती है। वो यहाँ पे उसे अपनी रिपोर्ट दिखाती है। रिपोर्ट देखने के बाद डॉक्टर कहता है कि तुम तो प्रेग्नेंट हो। ये बात सुनते ही यहाँ पे सोफी और यैन दोनों के ही होश उठ जाते हैं। सोफी कहती है ओ my God, first time में ही ये सब कुछ हो गया, ये तो ठीक नहीं है। सोफी यहाँ पे उससे सॉल्यूशन पूछती है तो डॉक्टर कहता है कि आपको अबॉर्शन कराना होगा। यैन पीछे खड़ा रहता है और उसके भी होश ही उठ रहे होते हैं। डॉक्टर कहता है कि अगर आपको अबॉर्शन कराना है तो आप कल आ जाना, कल हम लोग इस बात पे डिस्कस कर सकते हैं। लेकिन तभी यैन सामने आ जाता है और सोफी से कहता है कि तुम इस बेबी का अबॉर्शन नहीं कराओगी।
सोफी कहती है कि तुम्हें इससे क्या मतलब और तुम यहाँ पे कर क्या रहे हो। वो यहाँ पे उसे इग्नोर करती है और वहाँ से जाने लगती है। यहाँ पे डॉक्टर फ्रेंड यान का पूछता है कि आखिरकार तुम दोनों के बीच में क्या चल रहा है, बट यान उससे कहता है कि फिलहाल मेरे पास टाइम नहीं है तुम्हें कुछ भी बताने का, और वो सोफी को रोकने के लिए उसके पीछे जाने लगता है। तो सोफी उससे कहती है कि तुम चाहते क्या हो। यान कहता है कि मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी उठा सकता हूँ इस बेबी की। सोफी कहती है अच्छा तुम चाहते हो कि मैं इस बेबी को तुम्हें दे दूँ और उसके बाद तुम मुझे घर से लात मार के बाहर निकाल दोगे, मैं जानती हूँ तुम जैसे लड़कों को। यहाँ पे कहने लगता है यान मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगा, बट सोफी उससे कह देती है कि ये मेरा मामला है और ये बेबी भी मेरा ही है, तो तुम कोई भी पर्सन नहीं होते हो इंटरफेयर करने वाले। यान उसे कुछ बताना चाह रहा होता है, लेकिन तभी यहाँ पे यान के पास कॉल आ जाता है और इसी बीच सोफी वहाँ से चली जाती है। पीछे से उसका डॉक्टर फ्रेंड आता है और कहता है ये सब कुछ क्या चल रहा है। यहाँ पे यान उसे बताता है जिस लड़की ने मुझे वो चेक दिया था वो यही है और ये बेबी मेरा है। ये बात सुन के डॉक्टर फ्रेंड कहने लगता है ओ माय गॉड, सच में तुमने फर्स्ट टाइम में ही उसे प्रेग्नेंट कर दिया, मानना पड़ेगा मेरे दोस्त। यान कहता है कि मजाक मत करो, मैं बहुत परेशान हूँ। तो यहाँ पे उसका फ्रेंड कहता है चिंता मत करो, अगर वो कल हॉस्पिटल में आएगी तो मैं तुम्हें पहले ही इन्फॉर्म कर दूंगा और उसका अबॉर्शन नहीं करूँगा। तो यान वहाँ से चला जाता है। नेक्स्ट दिखाया जाता है सोफी फिर से आती है उस डॉक्टर से मिलने के लिए, पर इस बार वो कहती है कि मैं अबॉर्शन नहीं करना चाहती हूँ, मैं इस बच्चे को रखूँगी। ये बात सुन के डॉक्टर ही हैरान होता है और सोचने लगता है मैंने तो यान को कॉल करके बुला लिया है, अब वो तो यहाँ आता ही होगा। होता भी ऐसा ही है। तुरंत ही वहाँ पे यान भागते हुए आ जाता है और सोफी से कहने लगता है कि तुम अबॉर्शन नहीं कराओगी, ये मेरा बच्चा है। सोफी कहती है कि तुम फिर से यहाँ पे आ गए, क्या तुम पागल हो, मैंने कब कहा है कि मैं इसका अबॉर्शन करा रही हूँ, लेकिन हाँ ये बच्चा मेरा ही है क्योंकि मैं काफ़ी ज़्यादा इंडिपेंडेंट हूँ तो इस बच्चे को आराम से पाल सकती हूँ। यान कहता है कि मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाने के लिए तैयार हूँ, तो तुम मुझे एक मौका तो दे दो। सोफी कहती है कि कभी नहीं, क्योंकि ऑलरेडी मेरा एक फियांसे है। यान यहाँ पे ये बात सुन के थोड़ा हैरान होता है। यहाँ पे तभी पीछे से एक फ्रेंड आ जाता है सोफी का और वो उसे अपने साथ लेकर चला जाता है। यान यहाँ पे काफ़ी परेशान रहता है। हमें दिखाया जाता है कार में आने के बाद यहाँ पे सोफी कह रही होती है कि अब हमें जल्दी चलना होगा क्योंकि ऑफिस में काफ़ी सारा काम है, लेकिन उसके फ्रेंड कहते हैं कि कम से कम मुझे इस बच्चे के फादर के बारे में तो बता दो। तो यहाँ पे उसका वो मेल फ्रेंड कहता है कि मैंने उसे देखा था, वो हॉस्पिटल में आया था और इससे एक मौका भी मांग रहा था, पर पता नहीं है उसे कोई चांस क्यों नहीं दे रही है। सोफी कहते हैं कि फिलहाल मुझे इस बारे में बात नहीं करनी है। तभी सोफी के पास उसके असिस्टेंट का कॉल आता है, जिस बात को सुन के वो काफ़ी हैरान हो जाती है। असल में यान की कंपनी ने उन्हें एक कॉन्ट्रैक्ट में पार्टनरशिप करने के लिए कहा होता है, इसलिए सोफी अपने असिस्टेंट के साथ यान की कंपनी में पहुंचती है। लेकिन यहाँ पे सोफी थोड़ा कंफ्यूज होती है कि यान तो हमारे साथ हर चीज़ को लेके कंपटीशन करता है, इस बार पार्टनरशिप का लोचा कैसे हो गया। वो इसी चीज़ को डिस्कस करने के लिए यान के ऑफिस पहुंच जाती है, लेकिन वो यहाँ पे यान को देख लेती है जो कि एक पर्सन से बात कर रहा होता है। यान का ध्यान जैसे ही उसमें जाता है तो वो तुरंत ही अपने असिस्टेंट को बॉस बना देता है और ख़ुद उससे एक कलीग की तरह बात करने लगता है। वहाँ पे पहुँच जाती है सोफी और उससे बात करती है कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। यान उसे कह देता है कि मैंने यहाँ पे जॉब ढूंढ ली है, ये मेरे बॉस है। तो यहाँ पे असिस्टेंट भी फिर बॉस की तरह ही बिहेव करता है। उसके बाद सोफी कहने लगती है यान से, सच में तुमने यहाँ पे जॉब ढूंढ ली है, क्या तुमने अब अपना वो मेल मॉडल बनने का काम छोड़ दिया है? यान उससे कहता है कि तुमने ही तो मुझसे कहा था कि मुझे एक अच्छी जॉब ढूंढनी चाहिए, इसलिए मैंने इस जॉब को ढूंढ लिया है।
तभी वहाँ पे असिस्टेंट आ जाता है सोफी का और कहता है, मैडम ये लोग तो हमसे कह रहे हैं कि हम लोग मिस्टर यन से नहीं मिल पाएंगे क्योंकि हमने उनसे कोई अपॉइंटमेंट नहीं ली है। ये बात सुनते ही यहाँ पे सोफी गुस्सा करने लगती है और कहती है कि मुझे लगा ही था कि वो लोग हमारे साथ कोई मजाक कर रहे हैं, मैं कोई कॉन्ट्रैक्ट उनके साथ साइन नहीं करूंगी। और वो वहाँ से जाने की बात कहती है, बट यान उसे रोक लेता है और कहता है कि हमारे बॉस असल में ऐसे नहीं है, तुम्हें उनसे एक बार डिस्कस करना चाहिए। इसलिए वो उसे रोक लेता है और मीटिंग रूम में पहुंचा देता है। उसके बाद यान अपने ऑफिस की तरफ जाने लगता है जहाँ पे उसका असिस्टेंट उसकी चेयर पे बैठा रहता है और पूरी बॉस वाली फीलिंग ले रहा होता है क्योंकि थोड़ी देर पहले उसने बॉस का रोल किया होता है। लेकिन जैसे ही यान वहाँ पे पहुँचता है तो असिस्टेंट तुरंत ही उठ जाता है और कहता है सॉरी बॉस। यहाँ पे यान उससे कहता है कि तुम्हें मेरा काम करना है, अब तुम्हें कुछ समय तक मेरा बॉस बन के रहना होगा। और साथ में वो कहने लगता है अपने असिस्टेंट से कि जो हम सोफी के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन करने वाले हैं उसमें हर चीज़ उसकी मर्जी की होनी चाहिए। और यहाँ पे उसे कुछ चीज़ बताता है जो कि उसे सोफी के सामने जाकर कहनी होगी। असिस्टेंट कहता है बॉस हम लोग ये सब कुछ क्यों कर रहे हैं, हमारी तो उनसे कभी बनती भी नहीं है, वो लोग तो हमेशा हमारे लिए प्रॉब्लम ही क्रिएट करते हैं, तो आप उन्हें प्रॉफिट क्यों देना चाह रहे हैं। लेकिन यान उसे चुप करा देता है। उसके बाद हमें ऑफिस रूम में दिखाया जाता है जहाँ पे सोफी पहले से ही होती है। यान वहाँ पे पहुँच जाता है और साथ में उसका असिस्टेंट भी। यहाँ पे वो लोग कहते हैं कि तुम्हारा बॉस क्यों नहीं आया है। तभी वहाँ पे एक लेडी आती है जो कि कॉफ़ी सर्व करने लगती है सोफी को, लेकिन यान रोक देता है और कहता है इन्हें कॉफ़ी मत दो, इनके लिए मिल्क लेके आया जाए। सोफी यहाँ पे कहती है नहीं मैं कॉफ़ी पी सकती हूँ, लेकिन यान कहता है कि ये तुम्हारे स्टमक के लिए ठीक नहीं रहेगी। तो यहाँ पे फिर सोफी भी उस कॉफ़ी को नहीं पीती है। तभी यहाँ पे सोफी उनसे सवाल करती है कि तुम्हारे बॉस क्यों नहीं आए हैं। तो यहाँ पे असिस्टेंट कहता है असल में ये सारा प्रोजेक्ट यही पर्सन हैंडल करने वाला है, तो इस प्रोजेक्ट के जो भी डिसीजन लेने हैं वो इनके थ्रू ही लिए जाएंगे। सोफी कहती है कि अच्छा ऐसी बात है, हम लोग आपके साथ पार्टनरशिप करेंगे, लेकिन हमें टेन परसेंट नहीं ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट चाहिए। तुरंत यहाँ पे इस चीज़ के लिए यान हाँ कह देता है। यहाँ पे जितनी भी शर्तें उनके सामने रखती है सोफी, यान हर चीज़ के लिए हाँ कहने लगता है। तो उसका असिस्टेंट उन्हें इशारा करता है और कहता है बॉस इससे तो हमें बहुत लॉस होगा। लेकिन यहाँ पे यान कहता है इट्स ओके, जैसा ये मैडम कह रही है कॉन्ट्रैक्ट में यही सब कुछ लिखा जाए। जिस बात से सोफी थोड़ी खुश नजर आती है। उसके बाद वो लोग कंपनी से बाहर निकल रहे होते हैं। सोफी का असिस्टेंट कहता है अजीब बात है ना मैडम, इतनी बड़ी कंपनी के हेड ने सारा प्रोजेक्ट इस एक पर्सन के ऊपर छोड़ दिया है, क्या वो कुछ काम नहीं करना चाहता है? बट यहाँ पे सोफी खुश होती है कि यान को इतनी अच्छी जॉब मिल गई है। तभी उसके सामने चैंग आ जाता है, उसका एक्स बॉयफ्रेंड, वो भी एक बुके लेकर, और फिर से उसे मनाने लगता है। कहता है बेबी प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो ना, मैं तुमसे सच्चा प्यार करता हूँ और देखो मैं तुम्हारे लिए तुम्हारे फेवरेट्स फ्लावर लेके आया हूँ। बट यहाँ पे सोफी उसे रफा दफा होने के लिए कहती है। तो उसका बॉयफ्रेंड फिर अपनी औकात पे आ जाता है और कहता है अगर तुमने मुझे अभी के अभी दस मिलियन नहीं दिए ना तो मैं तुम्हारे कुछ फ़ोटोज़ को लीक कर दूंगा। अब तुम इतनी बड़ी बिजनेसमैन बन चुकी हो तो तुम्हारी रेपुटेशन ख़राब हो जाएगी अगर ये सारे फ़ोटोज़ मीडिया में चले गए तो।
यहाँ पे सोफी कहने लगती है, अच्छा तुम ऐसा करना चाहते हो तो कर सकते हो, लेकिन मैं तुम्हें कुछ नहीं दूंगी और यहाँ से दफ़ा हो जाओ। तभी यहाँ पे उसे उसका ही वॉइस नोट सुनाने लगता है यैन और कहता है कि अगर कभी भी लाइफ में ये फ़ोटोज़ वगैरह लीक हुए ना मिस सोफी के, तो डायरेक्ट तुम जेल जाओगे, क्योंकि मैंने तुम्हारी वॉइस को रिकॉर्ड कर लिया है और इसे मैं अपने लॉयर के पास सेंड कर रहा हूँ। जिस बात से यहाँ पे उसका एक्स बॉयफ्रेंड थोड़ा डर जाता है और साथ में वहाँ पे कुछ गार्ड भी आ जाते हैं जो कि उसे वहाँ से घसीटते हुए ले जाते हैं। सोफी यहाँ पे यैन के इस बिहेव को देखकर काफ़ी खुश होती है और उसे कहने लगती है, बिल्कुल दबंग स्टाइल में तुम उसे डरा रहे थे, क्या हीरो बनने की कोशिश कर रहे हो? बट हाँ ट्राई अच्छा था, लेकिन मैं ज़्यादा इंप्रेस नहीं हुई। ऐसा कहकर वो वहाँ से चली जाती है। यैन सोचने लगता है कि इसे इम्प्रेस करूँ तो मैं फिर कैसे करूँ, पर असल में तो सोफी इस चीज़ से बहुत खुश हुई थी कि यैन ने उसे इस तरीके से प्रोटेक्ट किया था, बट वो सो नहीं करती है। के बाद यैन को देखते हैं जो कि एक प्लेट में फ्रूट वगैरह कट करके रख रहा होता है और यहाँ पे ऑफिस का स्टाफ देखकर उसे बातें बनाता है। असल में वो सोफी के ऑफिस में आया हुआ होता है, लेकिन काम से ज़्यादा तो वो उसकी चिंता करने में ही लगा हुआ होता है। बट वहाँ पे सोफी आ जाती है और उसे बुरा लगता है कि लड़कियाँ उसकी इतनी तारीफ़ें कर रही है। वो यैन को अपने ऑफिस में बुलाती है। वहाँ पे वो जब जाता है तो एकदम से सोफी गुस्से में उस पर चिल्लाने वाली होती है, लेकिन वो दोनों टकरा जाते हैं। यैन उसे कहता है कि तुम्हें अपना ध्यान रखना चाहिए, चुपचाप बैठ जाओ। अब वो उसे खाने के लिए फ्रूट्स देने लगता है, पर सोफी तो जेलस होती है और कहने लगती है कि तुम मेरे ऑफिस में काम करने आए हो या फिर लड़कियों को पटाने आए हो, मैंने देखा था नीचे तुम क्या कर रहे थे। यैन कहता है कि मैंने तो कुछ भी नहीं किया है, बस मैं तो तुम्हारे लिए फ्रूट्स काट रहा था ताकि तुम इन्हें खा पाओ। बट सोफी यहाँ पे काफ़ी जेलस होती है तो उससे गुस्से में ही बातें करती है और कहती है आगे से अगर तुम मुझे लड़कियों के स्टाफ के पास नजर आए ना तो मैं ये कॉन्ट्रैक्ट ही कैंसिल कर दूंगी। अब वो नाराज होकर वहाँ से चली जाती है। यैन को समझ में नहीं आता कि असल में वो किस बात को लेकर नाराज है। फिर हमें दिखाया जाता है कि यैन ऑफिस के बाहर खड़ा रहता है। वहाँ पे उसका असिस्टेंट उसे रिसीव करने आता है, वो भी एक एक्सपेंसिव सी कार लेकर। तो यहाँ पे उसे देखकर कहने लगता है यैन, क्या तुम कोई नॉर्मल सी कार लेकर नहीं आ सकते थे? इतनी महंगी कार लेकर आने की क्या ज़रूरत थी? क्योंकि उन्हें इस तरफ सोफी देख रही होती है, बट यैन तुरंत ही अपना फेस दूसरी तरफ टर्न कर लेता है। असिस्टेंट कहता है बॉस हमारे पास तो सारी कारें एक्सपेंसिव ही है, कोई भी नॉर्मल कार नहीं है, तो मैं क्या करूँ। उसके बाद दिखाया जाता है सोफी को जो कि अपने ऑफिस में होती है। यहाँ पे उसके लिए कुछ फूड लेकर आता है यैन और उसे खाने के लिए कहता है। बट सोफी कहती है कि हम लोग यहाँ पे काम की बातें करने आए हैं तो काम की बातें करो, और वो उससे फाइल मांगती है। तो यैन उसे फिर फाइल दिखाने लगता है। जब वो उन पेपर्स को देखती है तो उस पर सभी पर यैन के ही सिग्नेचर होते हैं। ये देखकर सोफी उससे कहने लगती है आखिरकार इन पेपर्स पे तुम्हारे सिग्नेचर क्यों है, तुम्हारे बॉस के क्यों नहीं है? क्या हो तुम आखिरकार, मुझे अपनी सच्चाई बताओ, क्या तुम मुझसे कुछ छुपा रहे हो? तो यहाँ पे यान सोचता है कि वो उसे अपनी सच्चाई बता दे, बट वहाँ पे तभी भागते हुए सोफी का फ्रेंड आ जाता है और कहता है कि बहुत बड़ा धमाका हो गया है। सोफी कहती है कि अब कौन मर गया है जो तुम इस तरीके से भागते हुए आए हो।
यहाँ पे उसका फ्रेंड कहता है कि फ़िलहाल तो कोई नहीं मरा है, पर शायद तुम मरने वाली हो क्योंकि तुम्हारे पेरेंट्स को तुम्हारी प्रेगनेंसी के बारे में पता चल गया है। सोफी काफ़ी डर जाती है और कहती है कि ये बात किसने बताई है उन्हें, मुझे बताओ। उसका फ्रेंड कहता है कि गलती से मेरे मुंह से ही निकल गई थी और अब मैंने सुना है कि तुम्हारे पेरेंट्स ऑफिस में ही आ रहे हैं। सोफी कहती है कि मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी, लेकिन इससे पहले वो और कुछ कर पाती वहाँ पे उसके पेरेंट्स ही आ जाते हैं जो कि सोफी पे चिल्लाने लगते हैं। सोफी यहाँ पे उन्हें शांत रहने के लिए कहती है। उसके डैड कहते हैं कि पहले तो तुम इन दोनों को यहाँ से निकालो। यहाँ पे यान कुछ कहने की कोशिश करता है लेकिन सोफी उसे दूसरी तरफ खींच लेती है और कहती है खबरदार जो तुमने मेरे डैड के सामने कहा कि ये बच्चा तुम्हारा है, चुपचाप फिलहाल यहाँ से जाओ, मैं तुमसे बाद में बात करती हूँ। अब वो यहाँ पे यान को ऑफिस से बाहर निकाल देती है। यहाँ पे देखते हैं सोफी के डैड को जो कि सोफी पे चिल्लाते हैं, कहते हैं कि तुम इतनी बेकार हरकत कैसे कर सकती हो, हमने तुम्हारी एंगेजमेंट कहीं और फिक्स की हुई है और तुम हो कि प्रेग्नेंट हो गई हो, कौन है ये पर्सन। वो यहाँ पे उससे कुछ सवाल जवाब करते हैं बट सोफी यहाँ पे उनसे प्यार से बात करती है और उन्हें थोड़ा ठंडा करा देती है। ऑफिस के बाहर खड़े होकर यान ये सब कुछ देख रहा होता है और कहने लगता है कि क्या इसके पेरेंट्स इसे पनिश करेंगे। तो सोफी का फ्रेंड कहता है नहीं, वो कुछ नहीं करेंगे, बस वो ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि ये सब कुछ सोफी के साथ किसने किया है। यान कहता है कि तुम्हारा मतलब क्या है। उसका फ्रेंड बताता है सोफी का, असल में सोफी के पेरेंट्स उसे कभी भी पनिश नहीं कर सकते हैं क्योंकि उन पे बिजनेस रन नहीं होगा और सोफी ही अपनी फैमिली के बिजनेस को चलाती है। लेकिन हाँ, जिन्होंने भी उनकी बेटी के साथ ये सब कुछ किया है उसके पेरेंट्स उस पर्सन की जान जरूर ले लेंगे। ये बात सुन के यान थोड़ा हैरान होता है। सोफी के पेरेंट्स फिर ऑफिस से जाने लगते हैं, लेकिन वो जाने से पहले उनसे कहते जाते हैं कि ये तुम्हारी मैडम है ना, तो आज से तुम्हें इनका एक्स्ट्रा ध्यान करना होगा और इसे काम थोड़ा कम करने देना। यान कहता है ठीक है मैडम, मैं ध्यान रखूंगा। लेकिन यहाँ पे सोफी तो यान पे ही गुस्सा कर रही होती है। यान कहता है कि अब इसमें मेरी क्या गलती है। यहाँ पे यान के पास तभी उसके ग्रैंडफादर का कॉल आता है तो वो यहाँ पे उनसे कहने लगता है कि ग्रैंडफादर मैं अपनी एंगेजमेंट को कैंसिल करना चाहता हूँ। बट उसके ग्रैंडफादर उस पर डबल गुस्सा करते हैं, कहते हैं कि तुम क्या एंगेजमेंट कैंसिल करोगे, दूसरी तरफ से ही एंगेजमेंट कैंसिल हो चुकी है क्योंकि तुम जैसा लड़का तो कभी कुछ कर ही नहीं सकता है। यहाँ पे यान कहता है कि आप मुझ पे क्यों गुस्सा कर रहे हैं अगर वो लोग एंगेजमेंट तोड़ रहे हैं। उसके ग्रैंडफादर इसलिए गुस्से में होते हैं क्योंकि उन्हें पता चलता है कि जिससे यान की एंगेजमेंट होने वाली थी वो लड़की प्रेग्नेंट है। और वो यहाँ पे यान से कह रहे होते हैं कि वो लड़की तो प्रेग्नेंट भी हो गई है पर तुम कभी कुछ नहीं कर पाओगे और मुझे मेरा ग्रैंडसन नहीं दिखा पाओगे और कभी भी मुझे तुम मेरा ग्रैंडसन नहीं दे पाओगे। वो यहाँ पे यान को ही इसी चीज़ के लिए डांट रहे होते हैं। यान कॉल कट करने के बाद सोचता है अजीब बात है ना, जिससे मेरी इंगेजमेंट होने वाली थी वो भी प्रेग्नेंट है। पर फिर सोचता है चलो कोई नहीं, वो चीज़ तो ख़त्म हो ही गई है, अब मुझे जाकर सोफी से बात करनी चाहिए। इसलिए जब सोफी जा रही होती है लिफ्ट की तरफ तो यान उसका हाथ पकड़ लेता है और उसे ज़बरदस्ती ऑफिस में लेकर आ जाता है। सोफी कहती है कि ये कैसा बिहेव है तुम्हारा, ये तुम क्या कर रहे हो। बट यान उसके करीब जाने लगता है। सोफी कहती है कि क्या कहना है तुम्हें जो तुम इस तरीके से बिहेव कर रहे हो। यहाँ पे यान उसे अपनी सच्चाई बताने की सोच रहा होता है पर तभी उन दोनों के पास ही कॉल आ जाता है और वो कॉल सुन के दोनों ही हैरान होते हैं और तुरंत हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं, जहाँ पे बताने लगता है यान का फ्रेंड कि असल में तो सोफी प्रेग्नेंट है ही नहीं।
यहाँ पे ये बात जान के वो दोनों शौक होते हैं। यहाँ पे बताता है डॉक्टर फ्रेंड उनका कि तुम्हारे पास गलत रिपोर्ट आ गई थी, वो भी हॉस्पिटल की मिस्टेक की वजह से, मैं तुम लोगों से माफ़ी मांगना चाहता हूँ इस चीज़ के लिए। सोफी यहाँ पे कहने लगती है वो तो ठीक है बट मुझे मेरे पीरियड्स क्यों नहीं हुए हैं, और तभी यहाँ पे उसके स्टमक में पेन होने लगता है, इसलिए वो वहाँ से उठ के भाग जाती है। फिर यान को देखते हैं जो कि सोफी के पास बैठा रहता है और कहता है क्या तुम ठीक हो? सोफी कहते हैं मैं ठीक हूँ, अब तुम्हें पता चल गया है ना कि मैं प्रेग्नेंट नहीं हूँ, तो तुम्हें मेरे आगे पीछे घूमने की ज़रूरत नहीं है। यान उससे कहता है कि माना कि तुम प्रेग्नेंट नहीं हो बट मैं चाहता हूँ कि हम दोनों थोड़ा आगे प्रोग्रेस करें, एक्चुअली में मैं तुम्हें चेज़ करना चाहता हूँ। यहाँ पे सोफी उसकी बातों को सुन ही रही होती है। तभी वहाँ पे सोफी के पेरेंट्स आ जाते हैं और कहने लगते हैं कि सोफी तुम हॉस्पिटल में क्या कर रही हो, क्या तुम्हारी तबीयत ठीक है और बेबी ठीक है? सोफी कहती है कि असल में बेबी है ही नहीं मॉम, डॉक्टर्स ने मुझे गलत रिपोर्ट दे दी थी, मैं बिल्कुल भी प्रेग्नेंट नहीं हूँ। ये बात सुन के उसके पेरेंट्स थोड़े खुश होते हैं। यहाँ पे तभी उसके डैड देखते हैं यान की तरफ और वो सोफी को अपनी तरफ खींच लेते हैं और कहने लगते हैं ये लड़का मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है, तुम्हें इससे दूर रहना चाहिए। सोफी कहती है डैड ऐसी बात नहीं है, आप बिना कुछ भी कहते हैं। सोफी की मॉम यहाँ पे फिर कहने लगती है अरे आप ये सब कुछ छोड़िए, अब हम लोग फिर से एंगेजमेंट करवा सकते हैं सोफी की, क्योंकि ये प्रेग्नेंट नहीं है, तो हमें चल के इस बारे में बात करनी चाहिए। और वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। सोफी रोकती है बट कोई नहीं रुकता है। यान कहता है क्या तुम्हारी एंगेजमेंट? सोफी यहाँ पे उसे सारी बात बता देती है कि हाँ मेरा रिश्ता तय हो गया है, अब तुम मुझसे दूर रहो। फिर हमें दूसरी तरफ यान को दिखाया जाता है जो कि अपने घर जाता है। वहाँ पे उसकी सिस्टर खड़ी रहती है। यान कहता है कि ग्रैंडफादर का मूड कैसा है? सिस्टर कहती है कि वो काफ़ी गुस्से में है आज मॉर्निंग से ही। तो यहाँ पे यान कहता है कि प्लीज़ तुम मेरी मदद करो ना। यहाँ पर उसके सिस्टर कहती है मदद तो करूँगी बट मुझे क्या मिलेगा। यहाँ पे यान उसे उसके दो कॉन्सर्ट के पासेस दे देता है, जो देखकर उसकी सिस्टर खुश होती है और फिर ड्रामा स्टार्ट कर देती है कि ब्रदर आप मुझे बहुत टायर्ड लग रहे हैं, शायद आपकी तबीयत ठीक नहीं है, आप इतना वर्क मत किया करें। यहाँ पे वो दोनों ये थोड़ी नौटंकी करते हैं बाहर और फिर उसके बाद रूम में जाने लगते हैं, जहाँ पे वो लोग देखते हैं कि ग्रैंडफादर तो काफ़ी खुश नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पे वो रीज़न पूछते हैं उनके खुश रहने का। ग्रैंडफादर कहते हैं कि तुम्हारी इंगेजमेंट नहीं टूटी है, अब तुम्हारी शादी उस लड़की से ही होगी। तो यहाँ पे यान का फेस लटक जाता है और वो कहता है कि ग्रैंडफादर आप क्या कह रहे हैं, मुझे उस लड़की से मैरिज नहीं करनी है। ग्रैंडफादर उस पर कप का टी फेंक देते हैं और कहते हैं नालायक लड़के, जैसा मैं कहता हूँ वैसा ही करोगे तुम, अगर कुछ और करने की सोची तो घर से बाहर निकाल दूंगा। क्या तुम मुझे मरते हुए देखना चाहते हो? चुपचाप उस लड़की से मैरिज करो। यान कहता है कि मैंने तो अब तक उस लड़की को देखा भी नहीं है। तो ग्रैंडफादर तुरंत ही उसे फोटो दिखाने लगते हैं और कहते हैं ये है तुम्हारी फियांसे, जाओ और इसे मिलो। यहाँ पे यान उस फोटो को देखता है तो हिल जाता है क्योंकि वो एक पाँच साल की बच्ची का होता है। यान कहता है अजीब बात कर रहे हैं आप, मैं इस फोटो से अपनी फियांसे को कैसे पहचानूंगा। ग्रैंडफादर तो उसे ये जिम्मेदारी देकर वहाँ से चले जाते हैं, लेकिन यान बहुत ज़्यादा परेशान होता है, इसलिए वो अपने असिस्टेंट को इस काम पे लगा देता है कि इस लड़की के नाम से जितनी भी डिटेल्स है सारी बाहर निकालो। यहाँ पे असिस्टेंट काफ़ी सारी फाइल्स लाकर उसके सामने रख देता है और कहता है बॉस जो आपने मुझे ढूंढने के लिए कहा है उसके हिसाब से इतनी सारी लड़कियों के बारे में डिटेल पता चली है। यान कहता है क्या इतनी सारी लड़कियां, क्या कोई एक लड़की नहीं मिली?
असिस्टेंट कहता है, अजीब बात कर रहे हैं आप भी, पाँच साल की लड़की का फ़ोटो दिखाकर मुझसे कह रहे हैं कि मैं आपकी फियांसे के बारे में डिटेल ढूंढूं। अब मुझे तो यही मिला है बॉस, अब आप सारी लड़कियों को चेक कर ले और ढूंढ ले। लेकिन यहाँ पे यान उन फाइल्स को चेक ही नहीं करता, बट असल में उन फाइल में यहाँ पे सोफी का डाटा भी होता है जिसे यान नहीं देख पाता है। सोफी को दिखाया जाता है ऑफिस में, जो कि एक वॉच को ऑनलाइन खरीदने की बात कह रही होती है, लेकिन तब तक वो वॉच बिक जाती है। कुछ समय में वहाँ पे यान आ जाता है जिसके हाथ में वो लोग यही वॉच देखते हैं। तो तुरंत ही असिस्टेंट कहने लगता है, बॉस इसके पास ये पाँच लाख की वॉच कहाँ से आई, देखिए तो सही। सोफी यहाँ पे असिस्टेंट को बाहर भेज देती है और फिर यान से कहती है कि माना कि तुम्हें एक अच्छी जॉब मिल गई है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि तुम सारे पैसे ऐसे ही वेस्ट कर दो। तुम्हें अपने फ्यूचर के लिए कुछ पैसे सेव करने चाहिए और अपनी फैमिली के लिए भी। यहाँ पे सोफी की ये बात सुन के यान हंसते हुए कहता है, तो क्या तुम्हें मेरी चिंता हो रही है? वो यहाँ पे उससे फाइल लेकर डिस्कस करने लगती है और कहती है, वैसे तुमने अपनी कभी बॉस को देखा है, वो कैसे हैं? मैंने तो ये सुना है कि उन्हें लड़कियों में कोई इंटरेस्ट ही नहीं है, तो क्या वो थोड़े बीमार रहते हैं? ये बात सुनते हैं यहाँ पे खांसी सी होने लगती है यान को। सोफी कहती है कि क्या तुम ठीक हो? तभी यहाँ पे उसके पॉकेट से फोटो गिर जाता है और यहाँ पे यान और उसकी गलती की वजह से उस पर कॉफ़ी भी गिरी जाती है। सोफी यहाँ पे उस फोटो को उठा के देखने लगती है और उसे क्लीन करती है तो उस लड़की का फ़ोटो यहाँ पे ख़राब हो जाता है। सोफी कहती है कि क्या ये फ़ोटो तुम्हारे लिए इम्पोर्टेंट था? यान कहता है हाँ अभी तो थोड़ा इम्पोर्टेंट ही था। सोफी कहती है ठीक है तो मैं इस फ़ोटो को ठीक करवा दूंगी। लेकिन तभी वहाँ पे असिस्टेंट आ जाता है सोफी का और उसे वही लॉकेट दिखाने लगता है। सोफी कहती है कि क्या तुम्हें इस बारे में कुछ पता चला? क्या तुम उस पर्सन को ढूंढ पाए हो जिसका ये लॉकेट है? यहाँ पर जो येन होता है वो उस लॉकेट को काफ़ी ध्यान से उठाकर देखने लगता है। तो सोफी का असिस्टेंट कहता है क्या ये तुम्हें पसंद आ गया है, क्या तुम ऐसा लेना चाहोगे? यहाँ पे सोफी कहते हैं कि ये तुम क्या कह रहे हो, ये तो एक ही लॉकेट है ना, तो ये उसे कैसे ले सकता है? लेकिन तभी असिस्टेंट अपने एक बैग में से एक दर्जन से ज़्यादा ऐसे लॉकेट्स को निकाल के उनके सामने रख देता है। ये देखकर सोफी और येन दोनों ही हैरान होते हैं। सोफी कहती है इस मैटर को छोड़ो अभी, येन का एक फ़ोटो ख़राब हो गया है, क्या तुम इसे ठीक करवा सकते हो? असिस्टेंट कहता है हाँ मुझे एक ऐसी दुकान के बारे में पता है जहाँ पे ये फ़ोटो ठीक हो जाएगा। तो यहाँ पे यान कहने लगता है ठीक है तो मुझे वहाँ पे जाना चाहिए। सोफी कहती है कि मैं तुम्हारे साथ चलती हूँ। वो दोनों ही वहाँ से जाने की तैयारी करने लगते हैं। तो असिस्टेंट कहता है अजीब बात है ना, आप दोनों को एक साथ जाने की बहुत जल्दी पड़ी हुई है, बट आप लोगों ने अब तक मुझसे उस दुकान का एड्रेस भी नहीं पूछा है। यहाँ पर सोफी अपने असिस्टेंट को अपनी आंखें दिखा देती है और उसके बाद वो लोग उस स्टोर में पहुँच जाते हैं उस फोटो को ठीक करवाने के लिए। दुकान वाला कहता है कि दस मिनट में ये फ़ोटो रेडी हो जाएगा। सो वो लोग वहीं पे वेट करने लगते हैं। लेकिन तभी देखते हैं कि वहाँ पे यान की सिस्टर आ जाती है जो कि उन्हें दूर से देखने लगती है। यान जैसे ही अपनी सिस्टर को देखता है तो तुरंत उसके पास पहुंच जाता है और कहता है कि तुम यहाँ पे क्या कर रही हो।
यान की सिस्टर कहती है वैसे तो मैं यहाँ पे घूमने आई थी, बट मैंने आपको किसी और के साथ देख लिया है। अगर इस बारे में मैंने ग्रैंडफादर को बताया तो फिर आपका क्या हाल होगा। वो यहाँ पे उसे परेशान करने लगती है। यैन उससे कहता है कि प्लीज़ चुप कर जाओ और ग्रैंडफादर को इस बारे में कुछ मत बताना। यहाँ पर उसकी सिस्टर कहती है ठीक है मैं अपना मुंह बंद रखूंगी, बट इसकी कीमत लगेगी। यान उससे कहता है कि क्या चाहिए तुम्हें। उसकी सिस्टर यहाँ पे उससे कहते हैं कि एक नया ब्रांडेड बैग आया है जिसे मैं ख़रीदना चाहती हूँ, और वो उससे पैसे मांगती है। तो यान उसे चुपचाप अपना एक कार्ड निकाल कर दे देता है। ये सब कुछ होते हुए सोफी देख लेती है और उसे लगता है कि यान सच में अभी भी एक मेल मॉडल के तौर पे काम करता है और वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आया है और लड़कियों के साथ घूमता है। यहाँ पे उसकी बहन तो चली जाती है यान की, लेकिन यहाँ पे सोफी बहुत नाराज़ हो जाती है और यान से बिना बात किए ही वहाँ से चली जाती है। यान को समझ भी नहीं आता कि अब इसे क्या हो गया है। यहाँ पे यान का फ़ोटो रेडी हो जाता है तो यान तुरंत उस फोटो को लेता है और सोफी के पीछे जाने लगता है। यान को देखते हैं ऑफिस में, जहाँ पे उसे असिस्टेंट बताता है कि आपकी स्टेप मॉम फिर से कोई साजिश कर रही है। यान कहता है कि मैं देख रहा हूँ कि वो कई सालों से मुझे इस बिजनेस से बाहर निकालने की कोशिश कर रही है, पर वो मुझे नहीं निकाल पाएगी। उसके बाद देखते हैं सोफी को जो कि अपने फ्रेंड के साथ होती है। यहाँ पे उसकी फ्रेंड उससे पूछ रही होती है कि तुम्हारे और यान के बीच में क्या चल रहा है, बट फिलहाल सोफी नाराज़ होती है तो उसे कुछ नहीं बताती है। तभी यहाँ पे उसकी फ्रेंड कहती है ये देखो यान तो यहीं पे आ रहा है। यहाँ पे यान को आते हुए सोफी भी देख लेती है तो वो उसके पीछे जाने का डिसाइड करती है, जहाँ पे उसे पता चलता है कि मिस्टर यान यहाँ पे एक मीटिंग के लिए आए हुए हैं। तो वो सोचती है कि क्यों ना आज इस मिस्टर यान को देख ही लिया जाए, इसलिए वो उस मीटिंग वाले रूम में पहुँच जाती है। लेकिन वो यहाँ पे अपने यान को देखती है तो एकदम से कहने लगती है तुम्हारा बॉस कहाँ पर है, मैंने सुना है वो आज यहाँ पे मीटिंग के लिए आया है, मैं उससे मिलने आई हूँ। तो यहाँ पे यान कहता है वो ना किसी काम से बाहर गए हैं। वो यहाँ पे अपनी सोफी को थोड़ा अवॉइड करता है और वहाँ से जल्दी भगाने की कोशिश करता है ताकि उसे पता ना चल जाए कि मैं ही वही यान हूँ। तो यहाँ पे सोफी जाने लगती है, लेकिन तभी कुछ लोग मीटिंग करने आते हैं जो कि यान को बॉस कहकर बुलाने वाले होते हैं, लेकिन तभी यान आकर उन्हें चुप करा देता है और वो सोफी को उस रूम से बाहर लेकर आ जाता है। वहाँ पे एक असिस्टेंट होता है जो कि यान से कहता है बॉस आज की पार्टी के लिए ये लड़कियाँ तैयार की गई है। तो यहाँ पे यान कहता है कि क्या दिमाग ख़राब है तुम्हारा, हमें पार्टी में कोई लड़कियाँ नहीं चाहिए, और वो उन्हें वहाँ से भगवा देता है। ये देखकर सोफी खुश होती है कि असल में यान को तो इन चीज़ों में इंटरेस्ट नहीं है और वो फिर उससे कहती है कि तुम अपना काम ख़त्म कर लो, हम लोग उसके बाद मिलते हैं, और वहाँ से चली जाती है। यान को देखते हैं जो कि एक शेयर होल्डर्स की मीटिंग को अटेंड करता है, जहाँ पे उसकी स्टेप मॉम उसके खिलाफ काफ़ी सारी न्यूज़ों को वायरल करती है और कहते हैं कि तुम्हारा तो बैकग्राउंड अच्छा नहीं है, कैरेक्टर पे उंगलियां उठाई जाती है, कुछ लोग तुम्हारे रूम में लड़कों को भेजते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि तुम लड़कियों के साथ घूमते हो। मतलब ना यहाँ पे उसकी पूरी रेपुटेशन की धज्जियाँ उड़ा रही होती है और कहती है कि ऐसे पर्सन को कंपनी का सीईओ नहीं रहना चाहिए और तुम्हें अपनी पोस्ट से रिज़ाइन देना चाहिए। कुछ शेयर होल्डर्स भी यहाँ पे यान के खिलाफ ही बोलते हैं।
पहले तो यान यहाँ पे सबकी बकवास सुन लेता है और फिर कहता है, अच्छा आप लोगों को लगता है कि मैं इस पोजीशन के लिए सुटेबल नहीं हूँ, तो चलो ठीक है, मैं भी आप लोगों को कुछ दिखा देता हूँ। वो यहाँ पे स्क्रीन में कुछ फ़ोटोज़ को चलवाने लगता है जिनमें कि जो शेयर होल्डर्स उसके अगेंस्ट बोल रहे होते हैं उनका काला चिट्ठा होता है। तो यहाँ पर जिस वजह से फिर सभी का मुंह बंद हो जाता है। लेकिन उसके स्टेप मॉम कहने लगती है, चलो ये सब कुछ तो ठीक है, लेकिन तुम यहाँ पे ये बताओ कि सोफी के साथ क्यों कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हो, वो भी पार्टनरशिप में, हमें उससे नुकसान ही होगा क्योंकि तुम उसे ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट भी दे रहे हो। यैन कहता है कि ये एक फ़ायदे का सौदा है क्योंकि आज तक हम लोग सिर्फ राइवल की तरह फाइट करते हुए आए हैं, अब एक साथ काम करेंगे तो हमारी ये दुश्मनी ख़त्म हो जाएगी और आगे हम लोग मिल के काफ़ी प्रॉफिट कमा पाएंगे। लेकिन यहाँ पे फ़िलहाल उसकी स्टेप मॉम इस चीज़ के खिलाफ होती है और कहती है कि अगर तुम तीन महीने में प्रॉफिट नहीं कमा पाए तो फिर तुम्हें अपनी पोस्ट से सस्पेंड कर दिया जाएगा। यैन यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं डरता है और कह देता है कि अगर मैं ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा प्रॉफिट नहीं कमा पाया तो मैं कुछ टाइम के लिए अपनी पोस्ट छोड़ दूंगा। यैन यहाँ पे कहता है कि अगर मैं ऐसा कर पाया तो उसके बाद आपको अपने पाँच परसेंट शेयर्स मेरे नाम ट्रांसफ़र करने होंगे। उसकी मॉम भी तुरंत इस चीज़ के लिए हाँ बोल देती है। यैन जब मीटिंग से बाहर निकलता है तो उसका असिस्टेंट कहता है, बॉस ये थोड़ा मुश्किल होगा, बट यान कहता है कि मुझे कोई टेंशन नहीं है, हम लोग कर ही लेंगे, बट मैं फ़िलहाल सोफी के साथ कोई भी कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल नहीं कर सकता हूँ। दूसरी तरफ सोफी को उसके ऑफिस में दिखाया जाता है जहाँ पे उसका असिस्टेंट फिर से उसके लिए वेजिटेबल्स और फूड लंच में खाने के लिए लाता है, लेकिन सोफी उन्हें देख के मुंह बनाने लगती है। तो असिस्टेंट कहता है, अजीब बात है मैडम, जब आपके लिए ये सब कुछ यैन लाया करता था तो आप खा लेती थी, बट मेरे सामने बहुत नखरे करती हैं, मैं तो परेशान हो गया हूँ आपकी प्रेगनेंसी की वजह से। यहाँ पे उसे बताती ही नहीं है सोफी की असल में वो प्रेग्नेंट नहीं है। सोफी यहाँ पे अपने असिस्टेंट से यैन के बारे में पूछती है तो असिस्टेंट कहता है कि शायद वो आजकल अपनी दूसरी कंपनी में ज़्यादा बिजी चल रहा है, मैंने तो सुना है कि उसके बॉस ने एक बैट लगाई है अपने शेयर होल्डर्स के साथ कि अगर उसे इस डील से प्रॉफिट नहीं हुआ तो वो कुछ टाइम के लिए अपनी पोस्ट छोड़ देगा। सोफी यहाँ पे थोड़ा सोचने लगती है कि आखिरकार वो ये सब कुछ क्यों कर रहा है, उसे तो इससे फ़ायदा नहीं नुकसान हो सकता है, बट पता नहीं खुसट बुढ़े के दिमाग में क्या चल रहा है। सोफी यहाँ पे सोचती है कि आज तो मुझे यैन के बॉस से मिलना ही होगा, मैं भी देखूँ वो कैसा दिखता है, इसलिए वो उनके ऑफिस में पहुँच जाती है। वहाँ पे कुछ चीज़ें रखी होती है तो वो उनमें उसके बॉस का फ़ोटो भी ढूंढती है, बट उसे कोई फ़ोटो नज़र नहीं आता है। यहाँ पे आके उसे एक लेडी बताती है कि आपको और वेट करना होगा, बॉस थोड़े बिजी है। सोफी कहती है कि कोई बात नहीं, मैं वेट कर लूँगी, पर तभी सोफी के पास उसकी मॉम का कॉल आ जाता है और वो उसे अर्जेंटली घर पे बुलाती है, जिस वजह से सोफी को वहाँ से जाना पड़ता है। सोफी जैसे ही लिफ्ट लेकर वहाँ से जा रही होती है तो एक लेडी आकर सोफी की तारीफ करती है। सोफी वहाँ से चली जाती है, लेकिन जैसे ही वो जाती है तुरंत ही वहाँ पे यैन आ जाता है। तो यैन को वो लेडी बताती है कि मैडम सोफी तो अभी अभी गई थी, वो दो घंटे से आपका वेट कर रही थी, आपसे मिलना चाह रही थी। ये बात सुनते ही यैन सीढ़ियों से भागने लगता है सोफी को रोकने के लिए, लेकिन वो उसके हाथ नहीं आती है। दिखाया जाता है सोफी को उसके घर पे, जहाँ पे उसकी मॉम फिर से उसे मैरिज के बारे में बात करती है। सोफी भागने की कोशिश करती है तो उसकी मॉम रोक लेती है और कहती है अब ये भागना वागना बहुत हो गया है, तुम्हें एक बार अपने फियोन्से से बात करनी चाहिए, और वो उसका कॉन्टैक्ट नंबर उसे देकर चली जाती है।
सोफी सोचती है कि अब मैं इससे बात करूँ क्या, लेकिन वो सोचती है चलो एक बार कॉल कर ही लेनी चाहिए। वो यहाँ पे इससे पहले कि उस नंबर को डायल करती, वो नंबर उसके सूप में गिर जाता है, जिस वजह से पेपर से वो सारा नंबर गायब हो जाता है और वो अपने उस फियांसे से बात नहीं कर पाती है। नेक्स्ट देखते हैं सोफी को। जब वो अपने ऑफिस में आती है तो कुछ लड़कियां बातें कर रही होती है कि मिस्टर यैन दो दिन से यहाँ पे नहीं आए हैं, इसलिए तो मेरा दिल भी नहीं लगता है आजकल ऑफिस में। सोफी उनकी बातें सुनती है तो उसे थोड़ा जेलस फील होता है कि ये लड़कियां यैन पे डोरे डाल रही है। उसके बाद देखते हैं सोफी को, जो कि अपनी फ्रेंड को हॉस्पिटल लेके जाती है क्योंकि उसकी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं होती है। लेकिन तभी वहाँ पे डॉक्टर फ्रेंड मिल जाता है उसे यैन का। वो वहाँ पे सोफी से कहने लगता है क्या तुम यहाँ पे यैन से मिलने आई हो? सोफी कहती है कि उसे क्या हुआ है। वो कहता है कि उसकी तबीयत ख़राब है और वो दो दिन से हॉस्पिटल में है। तो यहाँ पर सोफी थोड़ी परेशान होती है और सोचती है कि एक बार यैन को देख ही लिया जाए, इसलिए वो उसके रूम के बाहर पहुँच जाती है और सोचने लगती है क्या मुझे ऐसे मिलने जाना चाहिए, पता नहीं वो क्या सोचेगा, कहीं ये तो ना सोचने लगे कि मैं उसे पसंद करती हूँ। फिर सोचती है कि चलो एक फ्रेंड के नाते तो मिल ही सकती हूँ। लेकिन इससे पहले कि वो उसके रूम में जाती है, वहाँ पर आ जाती है यैन की सिस्टर, जो कि जाकर तुरंत यैन को हग करने लगती है और ये सब कुछ देख कर तो सोफी चल जाती है और वो गुस्से में वहाँ से जाने लगती है। डॉक्टर उससे कहता है कि क्या तुम मिल ली यैन से? तो वो कुछ कहती ही नहीं है और वहाँ से चली जाती है। डॉक्टर जब रूम में आता है यैन के तो वो कहता है कि क्या तुम सोफी से मिल लिए? यैन कहता है कि वो तो यहाँ पे आई ही नहीं है। तो डॉक्टर कहता है ओ, इसका मतलब ये है कि वो तुम दोनों को देखकर गुस्से में यहाँ से चली गई है। यैन को पता चलता है कि सोफी हॉस्पिटल में ही है, इसलिए वो भागने लगता है उससे मिलने के लिए। लेकिन यहाँ पे यैन अपनी फ्रेंड को लेकर वहाँ से चली जाती है और उसके हाथ नहीं आती है सोफी। यैन बेचारा वहीं पे बैठ जाता है। उसका फ्रेंड आता है वहाँ पे और कहता है ये लड़की तुम्हारे हाथ तो इतनी आसानी से नहीं आएगी यैन, मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी और मुझे लगता है कि इसने तुम्हें और तुम्हारी सिस्टर को गलत समझ लिया है क्योंकि तुम दोनों उस समय हग कर रहे थे। तो यहाँ पे यैन कहता है फ़िलहाल मेरी मदद करो क्योंकि मुझे बहुत पेन हो रहा है और मुझे अंदर रूम में लेके जाओ। तो यहाँ पे उसका फ्रेंड उसकी मदद करने लगता है। सोफी को देखते हैं ऑफिस में, वहाँ पे उसका असिस्टेंट आकर उसे बताने लगता है कि मैडम आपने खबर सुनी है क्या, जो यैन का बॉस है ना वो किसी लड़की से एंगेजमेंट कर रहा है, इस बारे में न्यूज़ आ रही है। यहाँ पे सोचने लगती है सोफी, बट उन्हें तो बॉयज़ में इंटरेस्ट था ना, शायद हम लोग उसे गलत समझते हैं। यहाँ पे वो अपने असिस्टेंट से कहती है एक नॉर्मल सा गिफ्ट उसके लिए पहुँचा दिया जाए। यैन जब अपने ऑफिस में आता है तो एक बहुत बड़े फ्लावर पॉट को देखता है और कहता है कि ये किसने भिजवाया है। उसका असिस्टेंट कहता है ये मिस सोफी की तरफ से आपके लिए भिजवाया गया है, वो भी आपकी एंगेजमेंट का तोहफा। यैन कहता है क्या मेरी एंगेजमेंट वो कब हुई? तो यहाँ पे उसका असिस्टेंट बताता है कि आपकी एक लड़की के साथ अफवाहें उड़ रही है न्यूज़ में कि आप उससे एंगेजमेंट करने वाले हैं। तभी यहाँ पे यैन के पास उसके ग्रैंडफादर का कॉल आ जाता है और वो भी उनसे झगड़ा करने लगते हैं। कहते हैं कि तुम किसी और लड़के से एंगेजमेंट कर रहे हो और तुमने मुझे बताया भी नहीं, आज मुझे अपना शकल मत दिखाना, घर मत आना आज। वो उससे बहुत गुस्सा करते हैं।
असिस्टेंट से सारी बात जानता है यहाँ पे यैन तो कहता है कि पहले तुम मुझे उस लड़की से मिलवाओ ताकि मैं उससे इस चीज़ के लिए माफ़ी मांग सकूँ और साथ में ये जो न्यूज़ चल रही है ना इंटरनेट पे, इन सभी को हटवा दो। सोफी को दिखाया जाता है एक होटल में जहाँ पे वो अपने फ्रेंड्स के साथ ड्रिंक कर रही होती है, लेकिन उसकी फ्रेंड कुछ ज़्यादा ड्रिंक कर लेती है तो सोफी कहती है कि तुम इसे घर लेके जाओ, मैं अपने ड्राइवर के साथ आ जाऊंगी। उसी होटल में यैन भी उस लड़की को डिनर पे लेकर आ जाता है जिसके साथ उसके एंगेजमेंट की अफवाहें चल रही होती है। यहाँ पे सोफी नशे की हालत में यैन को वीडियो कॉल मिला देती है, लेकिन जब वो उसकी बैकग्राउंड लोकेशन को देखती है तो उसे समझ में आता है कि ये भी यहीं कहीं आसपास है और वो दोनों एक दूसरे को ढूंढने लगते हैं। सोफी यैन को जब एक लड़की के साथ देखती है तो गुस्से में आ जाती है और कहती है, अच्छा तुम अपने बॉस की फियांसे के साथ यहाँ पे डिनर करने आए हो, सच में तुम तो बहुत घटिया हो। यैन उसे एक्सप्लेन करता है कि ऐसा वैसा कुछ भी नहीं है, बट यहाँ पे सोफी तो सुनती ही नहीं है और गुस्से में वहाँ से जाने लगती है। यैन जिस लड़की के साथ डिनर पे आया होता है उससे माफ़ी मांगता है और जाने लगता है सोफी के पीछे पीछे। लेकिन यहाँ पे सोफी उससे इतनी नाराज़ होती है कि उसकी बात भी सुनने को तैयार नहीं होती और उसे चीटर और धोखेबाज कहने लगती है और अपनी कार में बैठ के चली जाती है। यैन कहता है कि मैंने इसे कौन सा धोखा दे दिया है जो ये इतनी गुस्सा कर रही है। उसके बाद नेक्स्ट डे सोफी को अपनी फ्रेंड के साथ देखते हैं जहाँ पे वो यैन की बुराइयाँ उससे करती है तो उसकी फ्रेंड कहती है चलो तुम उसे छोड़ो, जिससे तुम्हारे पेरेंट्स तुम्हारी मैरिज कराने की बात कर रहे हैं, एक बार उससे बात तो कर लो, देखो तो सही कि तुम्हारा फियांसे दिखता कैसा है। सोफी कहती है बट वो नंबर मुझसे गुम गया है। उसकी फ्रेंड कहती है रुको मैं अभी आती हूँ, और वो पता नहीं कहीं से वो नंबर अरेंज करके ले आती है और सोफी को कॉल करने के लिए कहती है। सोफी यहाँ पे कॉल करती है और कहती है कि मैं आपकी फियांसे बोल रही हूँ और आपसे मिलना चाहती हूँ, लेकिन सामने वाला पर्सन उससे कह देता है कि मेरे साथ कोई प्रैंक मत करो क्योंकि मेरी कोई फियांसे नहीं है, और उसका फ़ोन काट देता है। और फिर हम देखते हैं यैन को जो कि कह रहा होता है अपने असिस्टेंट से कि ऐसे ही मेरे नंबर किसी को मत बांटा करो, देखा तुमने अभी एक लड़की मुझे कॉल करके कह रही है कि वो मेरी फियांसे है और मुझसे मिलना चाहती है। तो यहाँ पे उसे याद दिलाता है असिस्टेंट, बॉस सच में आपकी एक फियांसे है जो कि आपके ग्रैंडफादर ने आपके लिए फिक्स की है। तो यहाँ पे यैन को फिर अपनी गलती का एहसास होता है। यैन यहाँ पे सोचता है कि मुझे अब इस लड़की से मिलके ये रिश्ता तोड़ना होगा। यैन यहाँ पे अपने असिस्टेंट से कहता है कि एक काम करो, मेरे लिए एक कलरफुल शर्ट और एक फूलों वाली शर्ट खरीद के लाओ। असिस्टेंट कहता है बॉस आप इन कपड़ों का क्या करोगे? यैन कहता है कि यही तो कपड़े मेरी मदद करेंगे मेरी एंगेजमेंट को तोड़ने में। और वो फिर मैसेज करता है उसी नंबर पे जिससे कि उसे कॉल आया था कि आप मेरी फियांसे है ना, मैं आपको पहचान नहीं पाया बट आपसे मिलना चाहता हूँ और मैं कुछ ऐसे कपड़े पहन के आऊँगा फ्लावर वगैरह वाले, और ये मैसेज उसे सेंड कर देता है। ये मैसेज मिल जाता है सोफी को तो वो भी सोचती है कि चलो एक बार इस बंदे से मिल ही लेती हूँ। उसके बाद एक होटल में जाती है सोफी जहाँ पे वो एक पर्सन को देखती है जिसने कुछ इसी तरीके के कपड़े पहने होते हैं और वो भी वहाँ पे अपनी ब्लाइंड डेट का वेट कर रहा होता है। सोफी यहाँ पे सोचने लगती है कि कहीं ये मेरा फियांसे तो नहीं है, सच में ये तो बहुत घटिया नजर आ रहा है।
यहाँ पे वो पर्सन सोचता है कि यही मेरी ब्लाइंड डेट है, तो वो सोफी को अपने पास बिठा लेता है और उससे बात करने लगता है। कहता है कि तुम मैरिज के बाद घर का काम ही करना, मैं तुम्हें महीने के पॉकेट मनी पे दो हज़ार रुपये दूंगा, इससे तुम मौज मस्ती कर सकती हो। सोफी यहाँ पे उसकी बातों को सुन के परेशान होने लगती है। सोफी यहाँ पे कहने लगती है उस पर्सन से, एक्चुअली क्या है ना, मैं आपसे मैरिज नहीं करना चाहती हूँ। और वो उस लॉकेट को उसे रिटर्न करने लगती है। दूसरी तरफ बैठा रहता है यैन। यैन को जैसे ही सोफी की आवाज़ें सुनाई आती है तो वो सोचता है कि शायद मुझे तो अब दिन रात उसी की आवाज़ें सुनाई देती है, और सोचता है कि वो लड़की अब तक आई क्यों नहीं है जिससे मुझे मिलना है। लेकिन यहाँ पे सोफी जिस पर्सन के साथ बैठी रहती है वो उससे थोड़ी घटिया बातें करता है और मैरिज तोड़ने पर झगड़ा करने लगता है। तो सोफी यहाँ पे उसकी बैंड बजा देती है और वहाँ से चली जाती है। और उसके बाद उसे रास्ते पे फ़ोन पे बात करते हुए देखते हैं, जहाँ पे वो बता रही होती है कि मैं उस पर्सन से कभी मैरिज नहीं करूँगी, वो सच में बहुत घटिया था। और उसी तरफ कार से जा रहा होता है यैन, और यैन तो उससे मिल ही नहीं पाता है। फिर हमें दिखाया जाता है सोफी को, जिसका काम बहुत अच्छा चल रहा होता है, तो वो इस बार रैंकिंग नंबर वन पे चल रही होती है। हम देखते हैं यैन को जो अपने ऑफिस में होता है और सोफी और अपने बारे में याद करता है कि किस तरीके से उन्होंने रोमांटिक नाइट स्पेंड की होती है। अब वो यहाँ पे यही सब कुछ सोचकर सोफी के ख्यालों में डूबा रहता है। तभी उसका असिस्टेंट आकर उसे बताता है, बॉस इस बार तो सोफी मैडम नंबर वन पे है, सभी लोग उन्हें वोट कर रहे हैं। तो यहाँ पे यैन तुरंत अपने असिस्टेंट का फ़ोन लेता है और वो भी सोफी को ही वोट कर देता है। असिस्टेंट कहता है, बॉस आप ऐसा कैसे कर सकते हैं, आप भी इस लिस्ट में हैं तो आप उन्हें वोट क्यों कर रहे हैं। यहाँ पे यैन कहता है कि नहीं, इस बार तो नंबर वन उसे ही होना चाहिए क्योंकि वो बहुत अच्छी है। यहाँ पे उसकी ये बात सुन के असिस्टेंट कहता है, बॉस सच में क्या आपको उनसे प्यार हो गया है, आपकी हरकतें तो ऐसा ही बता रही है। यैन फिर कहता है, हाँ अब मुझे उससे प्यार हो ही गया है तो अब मैं उसे प्रपोज करूँगा और अपनी सारी सच्चाई भी बता दूंगा। इसलिए यैन को देखते हैं जो कि एक फ्लावर बुके लेकर पहुंच जाता है सोफी के ऑफिस के बाहर, और तभी वो सोचता है कि सोफी उसके सामने आ चुकी है और वो यहाँ पे एक रिंग लेकर उसे प्रपोज करने लगता है और देखता है कि सोफी ने उसे एक्सेप्ट भी कर लिया है और दोनों प्यार से किस करने लगते हैं। बट असल में तो ये सब कुछ यैन का सपना होता है। यहाँ पे एक लड़की उसे कहने लगती है, बॉस आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं, बट आज तो मैडम है ही नहीं ऑफिस में क्योंकि वो बाहर किसी के साथ मीटिंग पे गई है। यान को जैसे ही ये पता चलता है तो वो फिर वहीं जाने लगता है जहाँ पर सोफी गई होती है। सोफी यहाँ पे एक पर्सन के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए आई हुई होती है। वो उसके साथ एक गेम खेल रही होती है, लेकिन वो पर्सन उसे थोड़ी चीप हरकतें करने पे मजबूर करा होता है, थोड़ा टची वची होने की कोशिश करता है, पर सोफी उसे बार बार इग्नोर करने लगती है। सोफी यहाँ पे जितना उस पर्सन को इग्नोर कर रही होती है वो पर्सन ज़्यादा ही क्लोज आने की कोशिश करता है और कहता है कि तुम्हें ये गेम खेलना नहीं आता है, चलो मैं सिखा देता हूँ। बट सोफी कम नहीं होती है, वो उसे जानबूझ के बार बार हर्ट करने लगती है। तभी वहाँ पे यैन आ जाता है और कहता है ये सब कुछ क्या हो रहा है। वो पर्सन यैन से कहता है कि तुम यहाँ पे क्या लेने आए हो। यहाँ पे यैन कहता है कि तुम्हें ये गेम खेलने का ज़्यादा ही शौक है ना, तो चलो मेरे साथ खेलो, जो जीतेगा फिर उसी की बात चलेगी यहाँ पे।
तो यहाँ पर फिर येन और वो पर्सन एक दूसरे के साथ इस चीज़ को लेके बैट सी लगा लेते हैं और दोनों खेलने लगते हैं। वो पर्सन यहाँ पे हार जाता है बट फिर भी अपनी हार को एक्सेप्ट नहीं करता है और कुछ गार्ड्स को बुला लेता है जो येन को सबक सिखा सके। ये देखकर सोफी कहती है कि मैं आपके साथ अपने सारे कॉन्ट्रैक्ट तोड़ती हूँ क्योंकि आप बहुत नीच पर्सन है। यहाँ पे उस पर्सन को गुस्सा आता है तो वो कहता है मैं तुम सभी को अभी सबक सिखवाता हूँ। लेकिन तब तक वहाँ पे सोफी का असिस्टेंट और गार्ड्स को लेकर आ जाता है जो कि उन्हीं लोगों को वहाँ से भगाने लगते हैं। यान यहाँ पे सोफी से कहता है कि मैंने उसकी अच्छे से छुट्टी कर दी ना। सोफी कहती है कि तुम्हें कोई हीरो बनने की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि मैं अपने आप को खुद प्रोटेक्ट कर सकती हूँ। और वो वहाँ से चली जाती है। उसके बाद देखते हैं सोफी को, जिसे बताता है असिस्टेंट कि मैडम हमें इस बार बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हुआ है, वो भी मिस्टर येन की कंपनी के साथ कॉपरेट करने के कारण। दूसरी तरफ येन को उसके ऑफिस में देखते हैं जहाँ पे उसका असिस्टेंट बता रहा होता है बॉस हमें ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा कोई भी प्रॉफिट नहीं हुआ है, अब हम क्या करेंगे, आप क्यों हर बार हर प्रोजेक्ट को भिजवा रहे हैं सोफी मैडम के पास, इससे हमें नुकसान ही हो रहा है। लेकिन येन कहता है कोई बात नहीं, मैं उसके साथ मैच करना चाहता हूँ, इसलिए ये सब कुछ तो करना ही होगा, हमें अपनी दूरियों को मिटाना होगा और पहला तरीका यही है ये सब कुछ करने का। फिर हम देखते हैं कि वो अपनी शेयर होल्डर वाली मीटिंग में जाता है जहाँ पे सभी लोग उस पर फिर से उंगलियां उठाते हैं। तो येन कुछ टाइम के लिए अपनी पोस्ट को छोड़ देता है। यहाँ पर असिस्टेंट से इस बारे में सोफी को भी पता चलता है, पर सोफी कहते हैं कि रहने दो, उसकी कंपनियां वो जाने और उसका काम जाने, हम क्या इंटरफेयर कर सकते हैं। बट ये अजीब बात है कि वो हमारे चक्कर में इतना नुकसान उठा रहा है, साथ में उसने अपनी पोस्ट को भी कुछ समय के लिए छोड़ दिया है। फिर देखते हैं सोफी को जो कि एक बार में अपनी फ्रेंड के साथ ड्रिंक कर रही होती है, लेकिन वहाँ पे चैंग की गर्लफ्रेंड होती है जो कि उसे देखकर बहुत ज़्यादा जेलस फील करती है। जब वो अपने रूम पे वापस जाती है तो चैंग को ड्रिंक करते हुए देखती है तो वो उस पर चिल्लाने लगती है कि घर बैठ के तुम पूरा दिन सिर्फ पीते ही रहते हो, कोई पैसे नहीं कमाते हो, तुम्हारी वजह से मेरी और मेरे फादर की लाइफ ख़राब हो गई और देखो उस सोफी को, वो कितने मज़े से अपनी लाइफ जी रही है। तो चैंग उस पर चिल्लाता है और कहता है कि उस लड़की का नाम मत लो। तो यहाँ पर उसकी गर्लफ्रेंड उससे कहते हैं कि सिर्फ तुम्हें मुझ पर चिल्लाना आता है, अगर ऐसी बात है ना तो फिर से जाके सोफी को अपने कंट्रोल में लो, मैं तो तब तुम्हें एक इंसान मानूंगी। यहाँ पे चैंग उस पर गुस्सा करने लगता है और कहता है कि अगर तुम मेरी लाइफ में नहीं आती ना तो मेरी लाइफ बहुत मज़े की रहती, असल में तो मेरी लाइफ तुमने ही ख़राब की है, तुम्हारी वजह से मेरी सोने की मुर्गी मेरे हाथों से निकल गई। अब वो यहाँ पे उसे बहुत बुरी तरीके से ट्रीट करता है और गुस्से में फिर वहाँ से चला जाता है। सोफी को दिखाया जाता है उसके ऑफिस में, उसे एक लेडी कहती है कि मैडम आपके लिए बुके आया है। सोफी को याद आता है कि उसे हर बार बुके, लंच बॉक्स ये सब कुछ भिजवाता रहता है येन, तो वो सोचती है कि ये बुके भी उसे येन ने ही भिजवाया है। तो वो यहाँ पे उसका फ़ोटो क्लिक करके येन के पास भेजती है और कहती है कि मुझे इस तरीके से बुके भेजकर बार बार परेशान मत करो।
मैं तुम्हें माफ़ नहीं करूँगी। यैन कहता है कि मैं इतने लो ग्रेड के फ्लावर्स तुम्हें नहीं भिजवाऊंगा, ये मैंने नहीं भिजवाया है। तो यहाँ पे सोफी फिर से उसे कर देती है ब्लॉक और वहाँ से चली जाती है और इस चीज़ को इग्नोर ही करती है। लेकिन जब वो पार्किंग में अपनी कार के पास पहुँचती है तो वहाँ पे चैन उसे बुके लेकर फिर से वहीं भी मिलता है और कहने लगता है, बेबी ये मैं तुम्हारे लिए लाया हूँ, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मैं तुमसे प्यार करता हूँ। वो फिर से उसके पीछे पड़ जाता है, लेकिन सोफी उसे वहाँ से जाने के लिए कहती है तो चैंग यहाँ पे उसके साथ बदतमीजी करने लगता है। पर तभी वहाँ पे यांग आ जाता है जो कि उसे बहुत मारता है और वहाँ से भगा देता है और सोफी से कहता है क्या तुम ठीक हो? सोफी कहती है मैं ठीक हूँ। हम देखते हैं उसके ऊपर चैंग की गर्लफ्रेंड ने भी नज़र रखी हुई होती है। असल में वो यहाँ पे सोफी के साथ कुछ गलत होते हुए देखना चाह रही होती है, बट इस बार उसका प्लान फ्लॉप हो जाता है। फिर हम देखते हैं सोफी को जो कि यैन से कहते हैं कि अब तुमने मेरी मदद की है तो चलो मैं तुम्हें ड्रॉप कर देती हूँ, और वो उसे अपनी कार में बिठा के ले जाती है। उसके बाद फिर देखते हैं कि चैंग की गर्लफ्रेंड हर जगह सोफी पे नज़र ही रखती है और एक दिन उसे मौका मिलता है तो वो दो गुंडों को भेज देती है सोफी के पीछे। यहाँ पे फिर देखते हैं यैन को जो कि सोफी के ऑफिस में उसके लिए खाना लेकर पहुंचता है, लेकिन तभी वहाँ पे असिस्टेंट आके उसे बताता है कि मैडम तो गायब हो गई है और ना ही उनका फ़ोन मिल रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। ये बात सुन के यैन बहुत परेशान होता है और तुरंत ही कहता है किसी को कॉल करके कि तुम लोग सोफी की लोकेशन ट्रेस करो। जैसे ही उन्हें सोफी की लोकेशन के बारे में पता चलता है तो तुरंत वो लोग वहाँ पे पहुँच जाते हैं जहाँ पर उन्हें सोफी की कार मिलती है और साथ में वो लोग सोचते हैं कि सोफी को शायद किसी ने किडनैप कर लिया है और वो लोग उसे बचाने के लिए अंदर भागने लगते हैं। बट वो जब वहाँ पे पहुँचते हैं तो उनके खुद के होश उड़ जाते हैं क्योंकि सोफी तो सेफ रहती है, बल्कि जो लोग उसे किडनैप करने की सोच रहे थे सोफी ने उनकी ही यहाँ पे बैंड बजा के रखी होती है। तो हमें फ्लैशबैक दिखाया जाता है कि सोफी को पता होता है कि उसे कोई फॉलो कर रहा है, इसलिए वो खुद नासमझ बनने का ड्रामा करती है और जब वो लोग उसे किडनैप करने आते हैं तो सोफी खुद उनको ही किडनैप करवा लेती है, जैसा कि यहाँ पे अब उनके सामने दिखाया ही जाता है। और सोफी ये बात बता देती है यैंग को भी। सोफी यहाँ पे फिर उस लड़की को डांटने लगती है और कहती है कि आगे से ऐसी कोई हरकत मत करना वरना मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी। मैं तुम्हें बता दूं कि अब मेरा तुम्हारे बॉयफ्रेंड के साथ कोई रिश्ता नहीं है। यहाँ पे यैन कहता है कि मैं इसे संभाल लूँगा, तुम जाओ। यैन भी यहाँ पे उस लड़की को धमकी देता है और कहता है कि मैं तुम्हें बता दूं कि मैं यैन ग्रुप का हेड हूँ और मैं सोफी को लाइक करता हूँ, अगर तुमने कोई प्रॉब्लम की तो आगे फ्यूचर में तुम जिंदा नहीं बचोगी। साथ में वो अपने गार्ड्स को कहता है कि इन सबको अच्छे से सबक सिखा दिया जाए, इसलिए गार्ड भी उन्हें थोड़ा डरा धमकाने लगते हैं। फिर सोफी की कार में देखते हैं यैन को, जहाँ पे सोफी और यैन के बीच फिर से झगड़ा होता है। सोफी कहती है कि यहाँ पे क्यों बैठे हो, तो फिर जाओ ना अपने बॉस के पास, उतरो मेरी कार से। यैन कह देता है कि मेरी तो जॉब ही चली गई है। तो सोफी थोड़ा कहती है अच्छा ऐसी बात है क्या, तो वो फिर उसे अपने साथ बाहर खाने पे लेके जाती है, जहाँ पे उससे कहती है कि तुम मेरे साथ आकर मेरी कंपनी में काम करने लगो। यैन कहता है ठीक है मैं इस बारे में सोचूंगा। यैन यहाँ पे देखता है कि सोफी के फेस पे कुछ लगा है तो वो उसके फेस को क्लीन करने लगता है। सोफी कहती है क्या इस तरीके से तुम मेरे साथ फ्लर्ट कर रहे हो? यैन कहता है कि फ्लर्ट नहीं कर रहा हूँ, बस तुम्हारी केयर कर रहा हूँ। फिर उसके बाद दिखाया जाता है सोफी को जो कि अपनी फ्रेंड के साथ एक नीलामी में आई हुई होती है। वो लोग यहाँ पे बात कर रहे होते हैं यैन को लेकर ही, तो इस बार सोफी खुश होती है उसके बारे में डिस्कस करके और कहती है कि शायद वो मेरी कंपनी को ज्वाइन कर लेगा और मेरे साथ ही वर्क करेगा।
लेकिन वहाँ पे जब वो लोग अंदर आते हैं रूम में तो देखते हैं कि यैन भी एक लड़की के साथ बैठा हुआ है। सोफी को लगता है कि ये फिर से लड़की बाज बन गया है और यहाँ पे वो उस पर गुस्सा करने लगती है। उसे पता ही नहीं होता है कि जिसके साथ यैन आया हुआ है असल में तो वो उसकी सिस्टर है। फिर यहाँ पे वो लोग एक पेंटिंग के लिए ओकेजन स्टार्ट करते हैं जिसमें यैन और सोफी के बीच में लग जाती है फिर से कंपटीशन, दोनों बोलियों को आगे बढ़ाते रहते हैं। यैन तो सोफी को देखकर चुप कर जाता है, लेकिन उसकी सिस्टर बिल्कुल भी चुप नहीं करती है और उसे महंगों दामों पे खरीद लेती है, जिससे कि यहाँ पे सोफी बहुत नाराज़ होती है और वहाँ से चली जाती है। यैन उसके पीछे आता है उसे समझाने के लिए, तो सोफी कहती है मुझसे बात मत करो, तुम सच में मुझे धोखा दे रहे हो, तुम कभी भी अपनी पुरानी जॉब को छोड़ने को तैयार ही नहीं हो और मैं तुम्हें हमेशा नई नई लड़कियों के साथ ही देखती हूँ। तभी वहाँ पे आ जाती है यैन की सिस्टर और कहने लगती है ब्रदर आखिरकार हमें ये पेंटिंग मिली गई, अब इसे देखकर ग्रैंडफादर बहुत खुश होंगे। तो यहाँ पे सोफी को पता चलता है कि वो तो इसकी सिस्टर है। तो यान फिर सोफी को साइड में लेके जाता है और उसे सारी बात एक्सप्लेन करने लगता है। कहता है कि वो मेरी सिस्टर है और उसे वो पेंटिंग ग्रैंडफादर के लिए चाहिए थी, इसलिए मैं उसे यहाँ पे लेके आया था, मैंने कुछ भी गलत नहीं किया है। पर सोफी फिर भी यहाँ पे उस पर नाराज़ी हो रही होती है और कहती है कि तुम मुझे सच नहीं बता रहे हो, आखिरकार तुम करते क्या हो और तुम कौन हो। यान यहाँ पे उससे कुछ कहने की कोशिश करता है तो सोफी नाराज होकर ही चली जाती है। उसके बाद देखते हैं यान को, जिसके पास कॉल आता है और उसे पता चलता है कि उसका नया फ्लैट खरीद लिया गया है। यहाँ पे हम देखते हैं कि उसके पास उसका फ्रेंड मिलने के लिए आता है और कहता है कि तुम्हारा फ्लैट तो बहुत अच्छा है, बट क्या तुम्हें ये नहीं पता है कि तुम्हारे पड़ोस में जो रहती है वो सोफी ही है। ये बात सुन के यान बहुत खुश होता है और कहता है फिर तो मुझे जाके सोफी से मिलना चाहिए। लेकिन वो डिसाइड करता है कि अपने फेस को कवर करके जाएगा ताकि उसे पता ना चल जाए कि मिस्टर यान वही है। उसके बाद देखते हैं मॉर्निंग में सोफी के पास जाता भी है यान, वो भी अपने पपी को लेकर और उससे मुलाकात करता है, सिर्फ हाय हेलो कहकर आ जाता है। फिर हमें दिखाया जाता है उसे अपने घर पे, जहाँ पे असिस्टेंट कह रहा होता है बॉस आप जाके डायरेक्टली मिस सोफी से बात क्यों नहीं करते हैं और उन्हें सब कुछ क्यों नहीं बता देते हैं। यान कहता है कि अभी मैं थोड़ा टाइम लेना चाहता हूँ क्योंकि सोफी मुझसे नाराज़ है। तभी यहाँ पे उन्हें पता चलता है कि उनका पपी तो सोफी के घर पे ही चला गया है। यान वहाँ पे जाता है अपने पपी को लेने, तो सोफी उसके साथ खेल रही होती है। यान को ये देखकर अच्छा लगता है तो वो सोफी से कहता है अगर आपको ये पसंद आया है तो आप इसके साथ टाइम स्पेंड कर सकती है। और वो फिर कुछ ऐसा ही करता है कि ज़्यादातर उसे सोफी के घर पे छोड़ के आ जाता है। कुछ हफ्ते बाद दिखाया जाता है कि यान रेडी होता है और अपने असिस्टेंट से एक बुके मंगाता है क्योंकि आज वो फाइनली सब कुछ बताने जा रहा होता है सोफी को, इसलिए वो उसके घर पहुंच जाता है। लेकिन जैसे ही दरवाज़ा खुलता है तो वहाँ पे उसके डैड होते हैं जो कि यान पर चिल्लाते हैं और कहते हैं कि तुम मेरी बेटी को फंसाने आए हो ना, ऐसा कभी नहीं होगा, ये लो अपना पपी और यहाँ से चले जाओ। कुछ देर बाद जब सोफी अपने डैड से पूछती है कि कौन आया था, तो यहाँ पे उसका फ्रेंड कह देता है कि यान आया था, शायद वो तुमसे माफ़ी मांगने आया था पर तुम्हारे डैड ने उसे भगा दिया है।
सोफी कहती है कि डैड आपने ऐसा क्यों किया, ये तो आपने बिल्कुल भी ठीक नहीं किया। उसके डैड कहते हैं कि वो तुम्हारे लायक नहीं है, क्योंकि अब मुझे पता चल गया कि तुम प्रेग्नेंट किसकी वजह से होने वाली थी। तो यहाँ पे उसके डैड बहुत गुस्सा करते हैं। हम देखते हैं कि उसके डैड यहाँ पे फिर यान के घर पे ही पहुँच जाते हैं उससे मिलने के लिए और कहते हैं कि तुम मेरी बेटी का पीछा छोड़ दो। वो यहाँ पे उसे कुछ पैसे देने लगते हैं। ये चीज़ देख कर कहने लगता है यहाँ पे यैन, अब मुझे समझ में आ गया है कि आपकी बेटी किस पे गई है, वो भी बिल्कुल आपकी तरह ही बात करती है, हमेशा हर चीज़ के लिए पैसे देती रहती है। बट मैं आपको बता दूँ मिस्टर कि मैं आपकी बेटी से प्यार करता हूँ, ना कि उसके पैसों से। लेकिन उसके डैड तो उस पर भड़कने लगते हैं। तभी वहाँ पे सोफी आ जाती है और अपने डैड को वहाँ से लेकर जाती है। यैन कहता है कि समझ में नहीं आता कि मैं इन बाप बेटी का क्या करूँ, कुछ भी अच्छा करने की कोशिश करूँ बट इन्हें तो समझ में ही नहीं आता है कभी भी। सोफी के घर पे देखते हैं जहाँ पे उसके डैड उस पर गुस्सा करते हैं और कहते हैं कि क्या वो तुम्हारा बॉयफ्रेंड है। सोफी कहते हैं कि नहीं, अभी वो मेरा बॉयफ्रेंड नहीं बनाया है, आप गलत समझ रहे हैं। उसके डैड कहते हैं अच्छा तो तुम्हारा इरादा है उससे अपना बॉयफ्रेंड बनाने का, मैं कह देता हूँ कि तुम उससे मैरिज नहीं करोगे, तुम्हें उसी लड़के से मैरिज करनी होगी जिसके साथ तुम्हारी एंगेजमेंट फिक्स हुई है। सोफी कहने लगती है कि वो बहुत घटिया है, मैं उससे मिलने गई थी, क्या आप लोगों ने उसे कभी देखा भी है? उसकी मॉम कहती है कि हम लोगों ने आज तक उसे कभी देखा नहीं है, क्या वो सच में घटिया है? सोफी कहती है कि कमाल है मॉम डैड, आप लोग उससे मेरी मैरिज कराने की बात कर रहे हैं बट आपने खुद अभी उसे अब तक देखा ही नहीं है। उसके डैड कहते हैं ये सारी बातें बंद करो, इस बार हम पूरी फैमिली उस लड़के से मिलने जाएंगे और सोफी तुम भी हमारे साथ जाओगी। बट सोफी यहाँ पे मना करने लगती है। दूसरी तरफ दिखाया जाता है मिस्टर यैन को, जहाँ पे उसे कुछ कार्ड आकर बताते हैं कि आपकी फिर से ब्लाइंड डेट फिक्स की गई है उसी लड़के के साथ और आपको एक होटल में जाना है उससे मिलने के लिए। तो यहाँ पे मिस्टर यैन भी इस चीज़ के लिए तैयार हो जाते हैं। यहाँ पे सोफी जो कि अपने ऑफिस में काम कर रही होती है, वहीं पे उसके मॉम डैड पहुंच जाते हैं कुछ मेकअप आर्टिस्ट को लेकर और कहते हैं इस लड़की को अच्छे से रेडी करो। सोफी कहती है कि आप लोग मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं? उसके मॉम डैड कहते हैं कि आज तुम्हें हमारे साथ उस लड़के से मिलने के लिए जाना है, इसलिए नाटक बंद करो। अब वो लोग यहाँ पे उसे ज़बरदस्ती तैयार कर लेते हैं और अपने साथ एक होटल में लेके भी जाते हैं, जहाँ पे सोफी की मुलाकात हो जाती है यैन से और वो यैन से कहती है कि तुम यहाँ पे क्या करने आए हो। यैन उसे सच नहीं बताता है कि अगर फिर से इसे कहा कि किसी के साथ डेट पे आया हूँ तो ये नाराज़ हो जाएगी, बल्कि वो उससे कह देता है कि मैं तो यहाँ पे डिनर करने आया था। सोफी भी यहाँ पे उसे ये बात छुपाती है कि वो यहाँ पे किसी लड़के को देखने आई है और वो भी यही कहते हैं कि डिनर पे आई हूँ तो क्यों ना साथ में ही डिनर करने चले। वो लोग तो साथ में जाके डिनर करने लगते हैं। जब उनका यहाँ पे डिनर हो जाता है तो यैन कहता है कि चलो मैं तुम्हें तुम्हारे घर पे छोड़ देता हूँ, पर सोफी कहती है नहीं मुझे कुछ और काम है। सोफी यहाँ पे यैन को जाने के लिए कहती है तो यैन गुड बाय बोल के उसे वहाँ से चला जाता है। तभी सोफी के पेरेंट्स आ जाते हैं और कहते हैं कि तुम बीच में कहाँ गायब हो गई थी। सोफी कहती है कि मैं तो उस लड़के का वेट कर रही थी मॉम डैड, पर वो आया ही नहीं। उसके पेरेंट्स कहते हैं कि वो आज किसी काम की वजह से नहीं आ पाया है, अब चलो यहाँ से। हमें दिखाया जाता है यैन को जब वो घर पहुंचता है तो उसे सर्वेंट घर में एंट्री नहीं लेने देती है क्योंकि ग्रैंडफादर नाराज़ होते हैं क्योंकि वो आज फिर उस लड़की से नहीं मिला था। तो यहाँ पे तभी यैन के पास आता है कॉल उसके असिस्टेंट का और वो कल की मीटिंग के बारे में उसे इन्फॉर्म करता है। फिर हम देखते हैं नेक्स्ट डे जहाँ पे शेयर होल्डर्स के साथ फिर से मीटिंग होती है यैन की।
जहाँ पे येन की मॉम कह रही होती है कि तुम्हारी गैर हाजिरी में मैंने कंपनी को बहुत अच्छे से संभाला है, इसलिए अब मैं इस कंपनी की हेड बनना चाहती हूँ। कुछ शेयर होल्डर्स उसके सपोर्ट में बोल भी रहे होते हैं। तभी यहाँ पे यैन कहने लगता है, हाँ मैं जानता हूँ कि आपने कंपनी को कितने अच्छे से संभाला है। और वो यहाँ पे उनकी पोल खोलना स्टार्ट करता है कि आपने तो करोड़ों रुपयों की धांधली की है। उसकी मॉम कहती है कि तुम झूठ बोल रहे हो, बस बेकार में मुझे बदनाम कर रहे हो। तो यहाँ पे वो कुछ प्रूफ भी दिखा देता है और एक दो पर्सन भी आ जाते हैं जो कि उसकी मॉम के अगेंस्ट गवाही देते हैं कि हाँ इन्होंने बहुत सारे पैसों की गड़बड़ की है इस बार और सारे पैसे अपने अकाउंट पे ट्रांसफ़र करा लिए हैं। ये सारी बातें जब सबके सामने आती है तो सब लोग उसकी मॉम को बाहर निकलने के लिए कहते हैं कंपनी से और वहाँ से उन्हें निकाल भी दिया जाता है। उसके बाद यैन कहने लगता है, क्या आप लोगों को कोई प्रॉब्लम है मेरे हेड बनने से? यहाँ पे फिर कोई भी शेयर होल्डर्स उसके अगेंस्ट नहीं बोलता है और सभी लोग वहाँ से चले जाते हैं। असिस्टेंट कहता है, बॉस हमारी ये प्रॉब्लम तो अच्छे से सॉल्व हो गई। यैन कहता है, हाँ ये तो सॉल्व हो गई है, बट मेरी लाइफ की अभी सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स बाकी है। यैन यहाँ पे अपने असिस्टेंट से कहता है कि अब तुम्हारा वर्कलोड बढ़ने वाला है क्योंकि तुम्हें ओवर टाइम करना होगा काम में, क्योंकि मुझे तो अपनी लव लाइफ को हैंडल करना है। और ऐसा कहकर वो वहाँ से चला जाता है। उसके बाद देखते हैं यान एक मीटिंग के लिए कहीं जा रहा होता है। जैसे ही वो कार से बाहर निकलता है तो देखता है वहाँ पे सोफी खड़ी हुई है, इसलिए वो फिर से अपनी कार में बैठ जाता है। यहाँ पे सोफी उस कार को देखकर कहने लगती है अपने असिस्टेंट से कि मुझे ये कार पसंद आई है, तो अगली बार हम लोग ऐसी ही कार खरीदेंगे। सोफी जब वहाँ से चली जाती है तो यैन कहने लगता है बाहर आके कार से कि वो क्या कह रही थी। उसका असिस्टेंट कहता है कि उन्हें ये कार पसंद आई है, तो क्यों ना बॉस आप उन्हें एक ऐसे ही कार गिफ्ट करें और फिर अपने बारे में सच बता दे। तो यहाँ पे कह देता है उससे यैन की ऐसी जितनी भी कार है सब कलर में खरीद लो। फिर हमें दिखाया जाता है यैन को जो कि पार्किंग एरिया में होता है और सोफी के पास कॉल करता है, कहता है कि मैं तुम्हारे घर के नीचे आया हूँ क्योंकि मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ। लेकिन तभी वहाँ पे कुछ गुंडे आकर उस पर अटैक कर देते हैं जो कि उसकी स्टेप मॉम ने भेजे होते हैं। लेकिन यैन यहाँ पे उन्हें अच्छे से पीटता है। लेकिन तभी वहाँ पे सोफी आ जाती है तो यैन दिखावा करने लगता है कि मुझे चोट लग गई है। सोफी कहती है कि चलो मैं तुम्हें हॉस्पिटल लेके चलती हूँ, बट यैन कहता है नहीं फिलहाल मुझे हॉस्पिटल नहीं जाना है, तुम मुझे घर लेकर चलो। इसलिए वो उसे अपने घर ले आ जाती है और यहाँ पे उसकी फर्स्ट एड करने लगती है। लेकिन दोनों थोड़े रोमांटिक हो जाते हैं तो एक दूसरे को किस करने वाले होते हैं, लेकिन किस नहीं करते हैं। यानी यहाँ पे उससे कहता है कि मैं तुम्हें बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने चाहता हूँ। सोफी सोचते हैं कि शायद वो अपने प्यार का इजहार करने वाला है। यानी इससे पहले कुछ कह पाता वहाँ पे उसके डैड आ जाते हैं जो कि चिल्लाने लगते हैं यान पर। वो यहाँ पे सोफी से कहते हैं कि तुम इस लड़की के साथ यहाँ पे इस कंडीशन में क्या कर रही हो। सोफी कहते हैं कि हम लोग कुछ गलत नहीं कर रहे थे, इसे चोट लगी है, बस मैं इसे मेडिसिन लगा रही थी। यहाँ पे यैन पे चिल्लाते हैं सोफी के डैड और कहते हैं यहाँ से जाओ। तो बेचारा यैन वहाँ से जाने की तैयारी करने लगता है। सोफी कहती है कि चलो मैं तुम्हें बाहर तक छोड़ देती हूँ, लेकिन उसके डैड मना करते हैं। तो यैन कहता है कि तुम अपने डैड के पास रहो, मैं खुद चला जाऊँगा। अब वो उसे बाय बोल के वहाँ से चला जाता है। उसके बाद सोफी अपने डैड पे गुस्सा करती है, कहती है कि अब मैं कोई बच्ची नहीं हूँ, मुझे पता है कि मुझे किसके साथ रहना है और किसके साथ नहीं। लेकिन उसके डैड कहते हैं कि हम इस लड़की के साथ तुम्हारी मैरिज नहीं करेंगे और मैं फिलहाल यहाँ पे तुमसे झगड़ा करने नहीं आया हूँ, तुम्हें ये बताने आया हूँ कि तुम्हारी मॉम का दो दिन बाद बर्थडे है, इसलिए उनका नेकलेस रेडी करवा देना। सोफी कहती है ठीक है, कल मैं नेकलेस लेकर आ जाऊंगी। फिर हम देखते हैं सोफी को जो कि एक स्टोर में जाती है और वहाँ पे कुछ नेकलेस वगैरह देखने लगती है, लेकिन तभी वहाँ पे आ जाती है मिस्टर यान की स्टेप मॉम और वो हर चीज़ को खरीदने लगती है। सोफी एक बैग खरीदती है तो उसे भी उसकी स्टेप मॉम छीन लेती है। यहाँ पे स्टेप मॉम कहती है यान की कि जो जो ये लड़की पसंद करेगी वो सारी चीज़ें मुझे चाहिए। सोफी की फ्रेंड कुछ कहने की कोशिश करती है तो सोफी उसे कुछ नहीं कहने देती है। यहाँ पे वो अस्सी लाख का सामान तो खरीद ही लेती है उसकी मॉम। तभी यहाँ पे यान कहने लगती है मैनेजर से कि एक हार का ऑर्डर दिया गया था, मुझे वो वाला हार चाहिए। तो यहाँ पे वो लेडी उस हार को दिखाने लगती है। सोफी कहती है कि इसे तुम पैक कर दो, लेकिन तभी बीच में यान की स्टेप मॉम कहती है कि ये हार भी मुझे ही चाहिए। बट वो लेडी कहती है कि मैडम ये हमारी बॉस के लिए बनवाया गया है तो हम उनकी इजाज़त के बगैर इसे किसी को सेल नहीं कर सकते हैं। स्टेप मॉम कहती है यान की कि अपने बॉस को यहाँ पे बुला के लाओ। तभी सोफी कहती है कि इस स्टोर की बॉस मैं ही हूँ। ये बात सुन के यान की स्टेप मॉम को गुस्सा आ जाता है और वो कहती है अच्छा तो तुमने जानबूझ के अपनी सारी चीज़ें मुझे बेच दी है ताकि तुम मुझसे प्रॉफिट कमा सको। अब वो यहाँ पे उस पर हाथ उठाने की कोशिश करती है, लेकिन तभी यान आकर उन्हें रोक देता है और वो यहाँ पे कहने लगता है कि आपको अब तक अच्छे से सबक नहीं मिला है जो आप ये सारी हरकतें कर रही हैं। यहाँ पे यान की मॉम कहती है ओ तो तुम इस लड़के के प्यार में हो इसलिए ये सब कुछ कर रहे हो। वो यहाँ पे यान को बहुत कुछ कहने लगती है। सोफी कहती है कि आप इन्हें इस तरीके से क्यों डांट रही हैं, जो भी कुछ आपके साथ गलत हुआ है वो आपके बेटे ने किया है, इसमें यान की कोई गलती नहीं है। तो यान की स्टेप मॉम कहती है तुम तो बहुत इनोसेंट बन रही हो, जैसे कि तुम्हें पता नहीं है कि मेरा बेटा यही है। ये बात सुन के यहाँ पे सोफी के होश उठ जाते हैं। यान कहता है कि सोफी मैं तुम्हें इस बारे में बताना चाह रहा था पर बता नहीं पाया, लेकिन सोफी तो यहाँ पे गुस्सा हो जाती है यान से और वहाँ से जाने लगती है। यान उसे रोकता है। सोफी कहती है कि तुमने मुझसे झूठ बोला है, इतने टाइम से तुम मेरे साथ घूम रहे थे ये कहकर कि तुम एक नॉर्मल पर्सन हो, तुमने मुझे धोखा दिया है। अब वो यहाँ पे बहुत गुस्सा होकर चली जाती है और यान की बात ही नहीं सुनती है। उसके बाद देखते हैं सोफी को जो कि अपने फ्रेंड्स के साथ मिलकर काफ़ी ड्रिंक करती है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा बुराइयाँ भी करती है यान की और कहती है कि उसने मुझे धोखा दिया है। सोफी यहाँ पे बहुत ज़्यादा सैड होती है तो उसके फ्रेंड कहते हैं उसे भूल जाओ, चलो अब हम लोग बहुत ज़्यादा मौज मस्ती करेंगे। और उसकी फ्रेंड कॉल करती है मैनेजर को और वहाँ पे काफ़ी सारे बॉयज़ को बुलवा लेती है। यहाँ पे सोफी उन बॉयज़ को देखने लगती है और कहती है बट मुझे इनमें से कोई पसंद नहीं आ रहा। तभी वहाँ पे मिस्टर यान भी आ जाते हैं। सोफी जाकर मिस्टर यान को ही चूज़ करती है और कहती है कि मुझे ये चाहिए। मिस्टर यान कहते हैं कि आज फिर तुम लड़कों को चूज़ कर रही हो और इतनी ज़्यादा ड्रंक भी हो, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। अब वो यहाँ पे उसे उठाकर ज़बरदस्ती रूम में लेकर आ जाता है। सोफी उससे कहती है कि तुम क्या कर रहे हो, मुझसे दूर हटो। यान उसे फोर्सली यहाँ पे किस करने लगता है, पर सोफी उससे कहती है दूर हट जाओ, मुझे तुम नहीं चाहिए, मैं और लड़कों को अपने पास ला सकती हूँ क्योंकि मेरे पास बहुत पैसे हैं। यान उससे कहता है अच्छा तो अब तुम ये करने वाली हो, लगता है कि मैं तुम्हारे साथ बहुत अच्छे से बिहेव करते आ रहा हूँ पहले से, इसलिए तुम इतनी बिगड़ गई हो, चलो मैं तुम्हें अभी सबक सिखाता हूँ। और ऐसा कहकर वो यहाँ पे फोर्सली उसके साथ रोमांस करने लगता है और उसके बाद वो दोनों नाइट स्पेंड कर लेते हैं। जब मॉर्निंग में सोफी की आंखें खुलती है तो वो यान को देखती है और कहती है फिर से मैंने इसी पर्सन के साथ नाइट स्पेंड की है, ये क्या कर दिया। अब वो वहाँ से जाने लगती है बट यान उसे रोक लेता है और कहता है इस बार तुम नहीं भाग पाओगी, तुम्हें मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी। बट सोफी कहती है कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया जो मैं तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी लूँ। तो यान कहता है ठीक है, तो फिर मैं तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने को तैयार हूँ, अब प्लीज़ मुझे ना मत कहो। अब वो फिर से उसे यहाँ पे किस करने लगता है, जिससे कि सोफी मान जाती है। नेक्स्ट देखते हैं सोफी को, जो कि अपनी फ्रेंड से इस बारे में बात करती है, बट उसकी फ्रेंड उसे बताती है कि तुम्हारा तो फियांसे है ना, उसका क्या करोगी। सोफी को याद आता है कि अभी तो उसकी एंगेजमेंट भी बाकी रह गई है किसी पर्सन के साथ, तो वो उसे तोड़ने का डिसाइड करती है और उस पर्सन के पास मैसेज करती है। यहाँ पे ये मैसेज मिल जाता है यान को, तो यान भी जाकर उस लड़की से मिलने का डिसाइड करता है। यहाँ पे यान उस होटल में जाता है जहाँ पे उसे मिलना होता है उस लड़की से, जिससे कि उसकी इंगेजमेंट फिक्स हुई होती है। वो फिर से वही फ्लावर वाले कपड़े पहन के आता है, पर वहाँ पे वो सोफी को देख लेता है, इसलिए पहले जाके सोफी से मिलता है। सोफी उससे यहाँ पर आने का रीज़न पूछती है, तो यान कहता है कि मैं किसी लड़की के साथ इंगेजमेंट को कैंसिल करने के लिए आया हूँ। उसकी ये बात सुन के सोफी कहती है कि मैं भी किसी एक ऐसे ही लड़के से मिलने आई हूँ जिसके साथ मुझे अपनी इंगेजमेंट तोड़नी है। तभी सोफी उसके कपड़ों पे ध्यान देती है और अपना मैसेज चेक करती है कि उस पर्सन ने यही कहा था कि वो फ्लावर वाले कपड़े पहन के आएगा, इसलिए वो तुरंत उस नंबर पे कॉल मिलाती है। तो देखती है ये नंबर तो यान का ही है। उन दोनों को फिर यहाँ पे समझ में आ जाता है कि आखिरकार उनकी एंगेजमेंट फिक्स किससे हुई थी। ये बात जान के वो लोग हंसने लगते हैं। यहाँ पे यान उसे उसके बचपन का फ़ोटो दिखाता है, तो सोफी कहती है कि ये तो मेरा ही फ़ोटो था। यान को यहाँ पे वो उसका लॉकेट भी रिटर्न कर देती है और वो दोनों काफ़ी हंसते हैं और कहते हैं ये देखो हमारे पेरेंट्स हमारी ही मैरिज करने के लिए घूम रहे थे और हम लोग इस मैरिज को तोड़ने के लिए पीछे पड़े थे, पर चलो अब हमें सब कुछ सच पता ही चल गया तो पेरेंट्स को भी बता देना चाहिए। इसलिए सोफी अपने डैड मॉम को डिनर पे बुलाती है और कहती है कि आज मैं उस लड़के की फैमिली से मिलने वाली हूँ। उसके पेरेंट्स कहते हैं कि तुम इस चीज़ के लिए एग्री कैसे हो गई, कहीं यहाँ पे कोई नया ड्रामा तो नहीं करने वाली हो। सोफी कहती है कि डैड मैं कोई नया ड्रामा नहीं करूँगी, आप चिंता मत कीजिए, आज सब कुछ अच्छा ही होगा और आप लोग बहुत खुश हो जाएंगे। यहाँ पे वो तभी अपने फ़ोन पे मैसेज करना लग जाती है। उसके डैड कहते हैं क्या तुम फिर से उस बेकार से लड़के से बात कर रही हो, उससे बात मत करो वरना मैं उसके हाथ पैरों को तुड़वा दूंगा। सोफी कहती है कि वो इतना बेकार नहीं है जितना आप उसे समझते हैं। तभी वहाँ पे यान आ जाता है तो सोफी के डैड डांटने लगते हैं सोफी को और कहते हैं कि ये लड़का यहाँ पे क्या कर रहा है। सोफी यहाँ पे कहती है कि मैं आप लोगों को इसी से मिलवाना चाहती हूँ, लेकिन उसके डैड नाराज़ होते हैं और कहते हैं कभी भी तुम्हारी मैरिज हम एक मेल मॉडल से नहीं करवाएंगे। सोफी यहाँ पे उन्हें सच बताती है कि ये कोई मेल मॉडल नहीं है बल्कि वही लड़का है जिसके साथ आप लोगों ने मेरी एंगेजमेंट फिक्स की थी और ये तो अपनी कंपनी का हेड है। यहाँ पे ये बात सुन के उसके मॉम डैड को थोड़ा झटका लगता है। पीछे से वहाँ पे आ जाती है यान की फैमिली भी और उसके बाद वो लोग सभी बैठने की बातें करने लगते हैं। तो यहाँ पर सोफी यान के पास जाकर बैठने लगती है, लेकिन उसके डैड उसे अपनी तरफ बुला लेते हैं। उसके बाद पूरी फैमिली आपस में बात करती है। यहाँ पर यान की सिस्टर सोफी को देखती है तो उसे पहचान लेती है और अपने ब्रदर से कहती है ये तो वही लड़की है ना जो लास्ट टाइम मुझसे पेंटिंग के लिए झगड़ा कर रही थी।
ये बात सुन के ग्रैंडफादर कहते हैं, क्या तुम इसे पहले से ही जानते हो यैन? यैन कहता है, ग्रैंडफादर बहुत लंबी स्टोरी है, बाद में सुनाऊंगा। यैन की सिस्टर यहाँ पे सोफी से माफ़ी मांगती है तो सोफी भी उसे माफ़ कर देती है और कहती है कि वो सब कुछ एक गलतफहमी थी, गलती तो मेरी भी थी उस दिन। यहाँ पे पूरी फैमिली के बीच में सब कुछ अच्छा हो जाता है और वो लोग उसकी मैरिज को लेकर डिस्कस भी करते हैं। फिर यहाँ पे यैन की फैमिली चली जाती है। सोफी अपने मॉम डैड से कहती है कि आप लोगों को भी जाना चाहिए। अब वो उन्हें बाय करने लगती है, लेकिन सोफी के डैड उसके हाथ को पकड़ के अपने साथ खींच लेते हैं और कहते हैं तुम भी हमारे साथ ही जाओगी, और वो सोफी को अपने साथ ले जाते हैं, जिस वजह से बेचारे यैन का मुंह बन जाता है। उसके बाद यैन को ऑफिस में देखते हैं जो कि अपने असिस्टेंट से कहता है, मेरी वाइफ के लिए वो कार रेडी करवा दिया है ना जो मुझे उसे गिफ्ट करनी है। असिस्टेंट कहता है बॉस कब की हो चुकी है वो तो रेडी। यहाँ पे यैन अपने असिस्टेंट को ऑर्डर देता है कि काफ़ी सारे महंगे गिफ्ट्स का और अरेंजमेंट करो ताकि मेरे फादर इन लॉ और मदर इन लॉ को दिए जाए। असिस्टेंट कहता है क्या उनके लिए भी गिफ्ट्स लगेंगे? तो यहाँ पे यैन कहने लगता है अब तो उन्हें ही ज़्यादा मनाना पड़ेगा मुझे, तभी मैं अपनी वाइफ के क्लोज जा पाऊंगा, वरना वो हमेशा मेरी वाइफ को मुझसे खींच के दूरी ले जाएंगे। तभी यहाँ पे एक मैनेजर आता है जो कि एक नए कॉन्ट्रैक्ट के बारे में यैन को बताता है और कहता है कि इस कॉन्ट्रैक्ट को हमने हासिल कर लिया है। यहाँ पे इस बात को सुन के यैन खुश होता है, लेकिन तभी उसके पास सोफी का कॉल आता है जो कि उस पर गुस्सा करती है, कहती है कि तुमने फिर से मुझसे वो कॉन्ट्रैक्ट हासिल कर लिया, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। यहाँ पे यैन कहता है कि मुझे इस बारे में कुछ नहीं पता है माई वाइफ, पता नहीं कंपनी के लोग क्या क्या करते रहते हैं, मैं तुमसे मिलने आने वाला हूँ, ऐसा कह देता है वो और पहुँच जाता है फिर उसके ऑफिस में, जहाँ पे कहने लगता है सोफी का असिस्टेंट उन्हें थोड़ा टाइम लगेगा। तो यैन कहता है ठीक है मैं वेट करने के लिए तैयार हूँ, तो वो वहाँ पे वेट ही करता रहता है। यैन कहता है कि मुझे अपनी वाइफ के पास जाना है उससे मिलने के लिए, लेकिन उसका असिस्टेंट रोकता है और कहता है आपकी स्टेप मॉम आपके ऑफिस में आपका वेट कर रही है, इसलिए यैन फिर अपने ऑफिस में पहुंच जाता है। वो यहाँ पे जाके अपनी स्टेप मॉम से मिलता है। उसकी स्टेप मॉम उससे कहने लगती है कि तुमने मेरे कार्ड्स को क्यों बंद करवा दिया है, उन्हें ओपन करवा दो क्योंकि मुझे पैसों की ज़रूरत है। यैन कहता है कि ऑलरेडी आप बहुत सारी शॉपिंग कर चुकी है, इसलिए लगता है कि आपके कार्ड्स ब्लॉक हो गए हैं, इसमें मेरी कोई गलती नहीं है। उसकी मॉम यहाँ पे उससे पुरानी गलतियों के लिए माफ़ी मांगती है। यान कहता है ठीक है मैं आपको महीने के खर्चे के लिए एक मिलियन दे दूंगा, लेकिन हाँ मैं आपको हर चीज़ के लिए माफ़ कर सकता हूँ, पर उस चीज़ के लिए माफ़ नहीं करूँगा जो आपने मेरे साथ किया है। आपने मुझे पॉइजन देके मरवाने की कोशिश की थी, तो आपको उसकी सज़ा तो काटनी ही होगी। अब वो वहाँ पे पुलिस को बुला लेता है और अपनी मॉम को अरेस्ट करवा देता है। उसकी मॉम चिल्लाती रह जाती है लेकिन वो एक भी बात नहीं सुनता है। फिर उसके दो हफ्ते बाद देखते हैं यान को, जो कि सोफी के ऑफिस में बैठकर उसका वेट करा होता है। असिस्टेंट कहता है कि वो अभी बिजी है, कुछ टाइम बाद आएंगी। तो यान कहता है मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, अब तो मैं फ्री फ्री हूँ, अपनी वाइफ का कितना ही वेट कर सकता हूँ। फिर उसके तीन हफ्ते बाद हमें दिखाया जाता है जहाँ पे यान अपने असिस्टेंट से कह रहा होता है कि तुमने सारी तैयारी कर दी है ना। असिस्टेंट कहता है बॉस सब कुछ रेडी है, आज आप मौके पे छक्का मार ही देना। तो यहाँ पर दिखाया जाता है कि वो लोग एक टीवी शो में आए हुए होते हैं जहाँ पे सोफी और यान को दोनों को ही बुलाया जाता है, क्योंकि उन दोनों ने मिलकर काफ़ी ज़्यादा शोहरत और नाम रोशन किया होता है अपनी अपनी कंपनीज का।
इसलिए एक पर्सन उनका इंटरव्यू लेता है और उनसे कुछ सवाल जवाब करता है। पहले सोफी से पूछा जाता है कि आपने मिस्टर यैन के साथ काम किया है तो आपको ये कैसे लगे और इनके साथ आपका काम करने का एक्सपीरियंस कैसा रहा। तो यहाँ पे सोफी कहते हैं कि सच में ये काफ़ी टैलेंटेड है, माना कि पहले ये मेरे राइवल थे बट इनके साथ काम करने से पता चला कि ये दिल के इतने बुरे नहीं हैं। वो यहाँ पे उसकी थोड़ी बहुत तारीफ़ें करती है। फिर यैन से पूछा जाता है तो यैन तो उसकी कुछ ज़्यादा ही तारीफ़ें करता है, कहता है कि एक लेडी होके इन्होंने बहुत ज़्यादा मुकाम हासिल किया है, वो भी अपने वो भी अकेले, ना कि किसी की मदद से। मैं ऐसी लड़कियों को बहुत सपोर्ट करता हूँ और मैं बहुत खुश हूँ कि ये लड़की मेरी लाइफ पार्टनर भी बनने वाली है। एक्चुअली में मिस्टर यान यहाँ पे उसे सभी के सामने प्रपोज करने लगते हैं। वो उसे आई लव यू कहते हैं और उसके बाद रिंग निकाल के कहते हैं क्या तुम मुझसे मैरिज करोगी। ये देखकर यहाँ पे सभी लोग बहुत खुश हो जाते हैं और सोफी को हाँ कहने के लिए कहते हैं। सोफी भी बहुत इमोशनल हो जाती है। अब वो यहाँ पे तुरंत यान को हाँ कह देती है, जिसके बाद वो दोनों प्यार से किस करते हैं और इसी के साथ इस ड्रामे की यहाँ पे हैप्पी एंडिंग हो जाती है। गाइस प्लीज़ comment करके बताना कि आपको ये ड्रामा कैसा लगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दे, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दे। अब मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक good bye and take care.